Hello students, I am Neeraj Chasta, team physics CLC Sikar, DCM 31 में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज जो डीसीएम हुआ है उसमें अपने टॉपिक्स जो रहे हैं ईएमआई, एसी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। चलते हैं अपन पेपर सॉल्यूशन की तरफ, देखते हैं आप लोगों ने कैसा किया है paper. We have the situation that this figure show a coil placed in a magnetic field decreasing at a rate of 10 Tesla per second. There is also a source of EMF 30 volt in the coil. Find the magnitude and direction of the current in the coil. ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन ये बोल रहा है कि हमारे पास चित्रानुसार एक कुंडली है और उस कुंडली को हम लोगों ने 10 टेस्ला पर सेकंड पर सेकंड के डिक्रीजिंग, घटते हुए डिक्रीजिंग मैग्नेटिक फील्ड में अपन ने इसको रखा है। ठीक है, जहां कुंडली, इस कुंडली में लगे स्रोत का विद्युत वाहक बल जो है वो 30 वोल्ट है। तो आपको ये बताना है कि कुंडली में धारा की दिशा तथा उसका परिमाण क्या होगा। ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन है। देखते हैं अभी जो सिचुएशन आपके पास चल रही है सर्किट में वो क्या है। हमारे पास एक 30 वोल्ट का सोर्स है और इस कॉइल का एरिया अपने को दे रखा है, इस कॉइल का रेजिस्टेंस दे रखा है, बट ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, this magnetic field is decreasing. This magnetic field is decreasing, इसका मतलब ये है कि यहां पर क्या होगा, हमारे पास फ्लक्स चेंज हो रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है और इसमें क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। ईएमएफ इंड्यूस होने की जो डायरेक्शन रहेगी या ईएमएफ इंड्यूस होने की टेंडेंसी जो रहेगी, इस कॉइल में ईएमएफ या इंड्यूस करंट इस तरह से रहेगा कि वो इस चेंज का क्या करेगा, अपोज करेगा। कहने का मतलब this perpendicular outward magnetic flux is decreasing. ये बाहर की ओर जो फ्लक्स है या बाहर की ओर जो क्षेत्र है वो कम हो रहा है, तो यहां पर जो प्रेरित धारा रहेगी उस इस परिवर्तन का क्या करेगी, विरोध करेगी, या ये जो चेंज हो रहा है उसका क्या करेगा, अपोज करेगा। अपोज करने की वजह से वो ये जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ईएमएफ जो इंड्यूस होगा वो जो ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसको क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। यानी कि आपके पास इस कॉइल में ऐसी करंट फ्लो होनी चाहिए या ऐसी इंड्यूस करंट फ्लो होनी चाहिए जिसमें इंड्यूस करंट वो ऐसी होनी चाहिए कि ये जो उसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को क्या करे, सपोर्ट करे। उसका रीजन क्या है, because external magnetic field is decreasing. Are you getting this point? ठीक है, तो हम लोग को अभी ऐसा मैग्नेटिक फील्ड चाहिए जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज हो रहा है उसको क्या करे, सपोर्ट करे, या उसके डिक्रीज होने का क्या करे, अपोज करे। इसको इस तरह से बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर अपने को ऐसा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए करंट कैसे फ्लो होगी, इंड्यूस करंट कैसे फ्लो होगी, ऐसे this will be in anti clockwise direction. ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन की बात हो गई। अब अपने पास यहां पर बात करें तो अपने पास ईएमएफ बैटरी जो रहेगी वो किस तरह से रहेगी, वो बैटरी ऐसी रहेगी जो यहां पर इस तरह से करंट फ्लो करवाती हो। मींस इसका पॉजिटिव इधर की तरफ रहेगा और नेगेटिव इधर की तरफ रहेगा। This will be your E. ठीक है, क्योंकि आपको करंट कैसी चाहिए, ऐसी करंट चाहिए। इंड्यूस करंट कैसी चाहिए, ऐसी चाहिए। इंड्यूस करंट ऐसी चाहिए तो अपनी बैटरी कैसी होनी चाहिए, इस तरह से होनी चाहिए ताकि इसका प्लस जो रहे वो प्लस से माइनस की तरफ करंट फ्लो होगी, and this will be your induce EMF. Induce EMF की वैल्यू की अगर अपन बात करें then induce EMF E that is equals to क्या होता है हमारे पास, d phi upon dt। D phi upon dt में एरिया कांस्टेंट है तो अपन क्या लिख सकते हैं, this will be A dB upon क्या हो जाएगा, dt। Area की वैल्यू आपको दे रखी है that area is one metre square, ये हो गया वन, और डीबी अपॉन dt की वैल्यू ये दे रखी है, it is decreasing at the rate of what, 10 tesla per second, tesla per second, ठीक है। तो ये हो गया अपने पास कितना, 10। तो ईएमएफ जो इंड्यूस होगा उसकी वैल्यू कितनी रहेगी, that will be 10 volt. मैं यहां पर मैग्नीट्यूड की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हम लोगों ने डायरेक्शन पहले से डिसाइड कर ली है, तो इसमें मेरे को माइनस लगाने की जरूरत नहीं है, हम लोग केवल अभी यहाँ पर मैग्नीट्यूड डिस्कस कर रहे हैं। Actually this E will be 10 volt and the direction is already we have discussed, ठीक है। तो अब अपने पास सिचुएशन ये हो गई है कि एक, एक सोर्स तो है यहाँ पर सिस्टम में कितना, 30 वोल्ट का सोर्स है, और 30 वोल्ट का सोर्स इसका प्लस इधर की तरफ माइनस इधर की तरफ, इसकी वजह से करंट इधर की तरफ, और हमारे पास एक ईएमएफ या इंड्यूस ईएमएफ है जिसकी वैल्यू कितनी है, 10 वोल्ट है, और उसकी वजह से करंट इधर की तरफ। डोमिनेटिंग ये रहेगा तो आपके पास जो सर्किट में नेट करंट जो फ्लो होगी, नेट करंट की बात करें that is net current I, ठीक है, वो कैसे रहेगा, इधर की तरफ रहेगा because this 30 volt source is higher, ठीक है। तो अगर अपन यहां पर बात करें तो आपके पास सर्किट में इंड्यूस करंट नहीं पूछा हुआ, हम लोग को ये पूछा हुआ कि आपके पास कुंडली में धारा की दिशा, या आपको ये बताना है कि what is the direction of current. तो डायरेक्शन ऑफ करंट तो उस करंट को तो ये 30 वोल्ट भी क्या करेगा, इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो इसको अगर अपन ऑब्जर्व करते हैं तो हमारे पास क्या सिचुएशन हो जाएगी, the net current, induce current, ये आपके पास इंड्यूस करंट की डायरेक्शन है, बट ये 30 वोल्ट की वजह से अगर अपन देखें तो 10 वोल्ट का सोर्स है ये, ये 10 वोल्ट एक वीकर सोर्स है और ये एक स्ट्रॉन्ग सोर्स है, तो ये डोमिनेट करेगा, तो इसकी करंट की डायरेक्शन हमारे पास नेट डायरेक्शन रहेगी, ठीक है। तो अगर अपन यहां पर बात करें then the final current in the coil will be in clockwise direction, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रहेगा। और अगर इसकी वैल्यू चाहिए तो अपने पास क्या है, I that will be equal to कितना है अपने पास, ई नेट अपॉन क्या हो जाएगा हमारे पास, आर नेट, ठीक है। ई नेट की वैल्यू 30 वोल्ट इधर की तरफ, तो ये हो गया 30, 10 वोल्ट की वजह से करंट इधर की तरफ, this will be minus ten upon कितना हो जाएगा रेजिस्टेंस, वो कितना अपने पास 5, तो this will be 20 upon कितना हो जाएगा 5, that will be 4 ampere. तो हमारे पास जो करंट रहेगी that net current और the final current will be what, 4 ampere and the direction will be clockwise direction. Clockwise किसकी वजह से, इस 30 वोल्ट की वजह से नेट करंट जो बनेगी वो आपके पास किस डायरेक्शन में फ्लो होगी, क्लॉकवाइज डायरेक्शन। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, एक सिंपल क्वेश्चन जिसमें हमारे पास जो रिजल्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा 4 ampere in clockwise direction, 4 ampere, 4 ampere in clockwise direction. पहले क्वेश्चन का आंसर नंबर हो जाएगा हमारे पास 2। एक बढ़िया क्वेश्चन, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 2 ये बोल रहा है a circular coil of self inductance L is made by a constant length wire, ठीक है। एक सर्कुलर कॉइल जिसकी सेल्फ इंडक्टेंस कितनी अपने पास एल है, उसको अपन ने एक कांस्टेंट लेंथ वायर से बनाया है। It is, uh, uh, number of turns makes its number of turns are made triple, then the new self inductance will be. एक वर्ताकार कुंडली का स्वयं प्रेरकत्व एल है, इसे नियत लंबाई के तार से बनाया गया है। यदि कुंडली में घेरों की संख्या 3 गुनी कर दी जाए, ठीक है, तो स्वयं प्रेरकत्व हो जाएगा, ठीक है। अगर अपन इसके कॉइल का सेल्फ इंडक्टेंस की बात करें तो सेल्फ इंडक्टेंस क्या होता है हमारे पास, that is N B A अपॉन क्या रहता है, this is net flux passing through the coil, और अपॉन क्या रहता है आई, ठीक है। और हमारे पास वर्ताकार कुंडली है, तो वर्ताकार कुंडली के लिए अगर अपन देखें तो L will be equals to N, और एक सर्कुलर कॉइल की वजह से हमारे पास जो मैग्नेटिक फील्ड रहता है that is mu naught N क्या हो जाएगा आई अपॉन क्या रहता है टू आर, ठीक है। ये हो जाएगा मेरे पास एरिया, और एरिया आपके पास क्या रहेगा, वर्ताकार कुंडली जिसके नियत लंबाई का तार है अभी ये, तो एरिया क्या हो जाएगा उसका cross section area that will be pi R square, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा आई। इस आई से आई कैंसिल, इस आर से एक आर कैंसिल, और इफेक्टिवली हम लोग देखें तो ये एन इंटू एन क्या हो जाएगा एन स्क्वायर, और ये मेरे पास कितना बच जाएगा आर। तो अगर अपन यहाँ पर बात करें नंबर ऑफ टर्न्स और, अ, रेडियस की टर्म में, तो L self inductance will always be proportional to क्या हो जाएगा N square R. Point number 1, ठीक है। ये इसका एक्सप्रेशन भी बन जाएगा that is mu naught N square pi R upon कितना हो जाएगा 2, ये इसका सेल्फ इंडक्टेंस का एक्सप्रेशन बन जाएगा। अब अपने को आगे बात करनी है कि अपने को ये बोला हुआ है that this circular coil of self inductance L is made by constant length wire, ठीक है। कहने का मतलब अपने पास एक वायर है जिसकी कांस्टेंट लेंथ है, जिसकी वजह से आप लोगों ने क्या किया है, ऐसे सर्कुलर कॉइल को ऐसे फ्रेम किया है, ठीक है। और इसमें अपने पास कितने हैं, एन टर्न्स हैं। एक टर्न की लेंथ कितनी हो जाएगी, that is the circumference, that is 2 pi R, ठीक है। और ऐसे एन टर्न्स हैं तो हमारे पास टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी, this total length एक सरकमफेरेंस या एक, एक टर्न जो रहेगा उस एक टर्न की लेंथ अपने पास कितनी बनेगी, that is 2 pi are, ठीक है। और ऐसे कितने टर्न्स हैं, टोटल एन टर्न्स हैं। तो हम लोग यहां पर बोल सकते हैं कि the total length of the wire that is 2 pi R, 2 pi R एक टर्न के लिए, और ऐसे एन टर्न है, ठीक है। तो आपके पास ये क्या बन जाएगा, this will be total length of wire, ठीक है। तो यहां से हम लोग ये बोल सकते हैं कि अगर आपके पास एक वायर, एक, अ, सर्कुलर कॉइल जो एक कांस्टेंट लेंथ के वायर से प्रिपेयर हो रहा है, उसके लिए आर इंटू एन या N into R will always be क्या रहेगा, constant, because it is made of constant length wire, तो this will be constant proportional to, हम लोग लिख सकते हैं L will be proportional to N into R और N into R will be proportional to L, and this is constant, that's why we can write N into R will be equals to constant, ठीक है। तो अब अपन यहां पर देखें तो अपने पास number of turns makes triple, तो नंबर ऑफ टर्न्स को अपन ने ट्रिपल किया है, तो अपन यहां से क्या करें, आर को एलिमिनेट करें। यहां से हम लोग देख सकते हैं R will be proportional to क्या हो जाएगा, 1 अपॉन एन। तो यहां से चलाते हैं एल प्रोपोर्शनल टू क्या है तुम्हारे पास, एन स्क्वायर इंटू आर क्या है तुम्हारे पास, प्रोपोर्शनल टू 1 अपॉन एन, क्योंकि आपका जो कॉइल है वो कांस्टेंट लेंथ वायर से बनाया हुआ है, तो एन से अपना क्या हो जाएगा, एन कैंसिल, और L will be proportional to क्या हो जाएगा, एन, ठीक है। तो अब अपने पास number of turns are made triple, अगर नंबर ऑफ टर्न्स को अपन ने ट्रिपल कर दिया है तो एल डैश कितना हो जाएगा हमारे पास, that will be three L, क्योंकि इसको 3 गुना कर दिया है तो ये भी कितना हो जाएगा, 3 गुना हो जाएगा। L dash will be equal to three L. Second question का जो आंसर रहेगा that will be 2, this is three L.
ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन, एक सर्कुलर कॉइल के लिए हम लोगों ने यहाँ पर ये जो एक्सप्रेशन बनाया है, सेल्फ इंडक्टेंस का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, that is mu naught, ये बन जाएगा मेरे पास कितना एन स्क्वायर, और ये हो जाएगा पाई, ये बन जाएगा आर अपॉन क्या हो जाएगा 2। This will be the general expression for self inductance of a circular coil of n turns. ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन। तो नंबर ऑफ टर्न्स को अपन ने क्या कर दिया 3 टाइम, तो अपने पास क्या हो जाएगा, inductance will become 3 times. Done. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 ये बोल रहा है वी हैव टू कॉइल्स, दो कुंडलियां L बराबर चार एच और नौ एच चित्रानुसार व्यवस्थित की गई हैं, जहां पर युग्मन गुणांक K जो है वो 0.3 है, तो L net कितना रहेगा। We have two coils that L1 is 4H and L2 is 9H are arranged according to the following figure. ठीक है, where K is 0.3 then the L net will be. ठीक है, हम लोग जानते हैं कि जब आपके पास कपलिंग कोएफिशिएंट दे रखा हो K, जिसकी वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है 0.3 दे रखी है, तो अपने को इनका म्यूचुअल इंडक्टेंस भी कंसिडर करना पड़ेगा। म्यूचुअल इंडक्टेंस, म्यूचुअल इंडक्टेंस के लिए एक्सप्रेशन जो रहते हैं वो क्या रहते हैं, L net in series combination, L net that will be equal to क्या रहता है L1 plus L2, एक तो रहता है इसको अपन प्लस माइनस क्या बोल देते हैं, लेट्स से 2m बोल देते हैं। प्लस माइनस टू एम में प्लस कब आएगा, जब दोनों कॉइल्स में करंट क्या हो सेम डायरेक्शन में हो, या दोनों का सब जो फ्लक्स हो वो सेम डायरेक्शन में हो और नेट एडिटिव फ्लक्स जो नेट फ्लक्स बन रहा है वो इंक्रीज हो, उस केस में आपके पास यहां पर क्या आएगा प्लस। और इस जगह पर अगर अपन बात करें कि एक कॉइल की वजह से फ्लक्स जो है वो इधर की तरफ है, जैसे अगर फ्लक्स की बात कर रहे हैं तो दोनों कॉइल्स की वजह से फ्लक्स सेम डायरेक्शन में है, या अगर दोनों में करंट अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रही है तो उनका फ्लक्स जो रहेगा वो एक दूसरे को क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, एक दूसरे के नेट फ्लक्स को क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो उस टाइम पर आपके पास यहां पर क्या आएगा, माइनस आएगा। ठीक है, तो अभी आपके पास ये दे रखा है कि दोनों कॉइल्स में करंट, इधर की बात करें इस वाली कॉइल में भी करंट ऐसे है, तो दोनों कॉइल्स में करंट सेम डायरेक्शन में, या फिर आपको फ्लक्स की डायरेक्शन बता रखी है कि इसकी फील्ड लाइंस जो ऐसे जा रही हैं, इसकी फील्ड लाइंस ऐसे जा रही हैं। ठीक है, तो ये जो फ्लक्स रहेगा वो नेट एक दूसरे को क्या करेगा, सपोर्टिव रहेगा। सपोर्टिव रहने का मतलब ये फील्ड लाइंस इसमें से भी पास होगी, यानी कि the mutual inductance will be taken positive. ठीक है, तो यहां पर अगर मैं एल नेट की बात करूं इस सिस्टम के लिए, then L net will be equal to क्या रहेगा, L1 plus L2 plus कितना हो जाएगा अपने पास 2m। और m जो रहता है, m की अगर अपन बात करें तो m का एक्सप्रेशन क्या रहता है, that is k under root क्या रहता है अपना L1 L2। तो अपने पास जो वैल्यूज बन जाएगी L net, ये L1 कौन है तुम्हारा 4 प्लस L2 कौन है तुम्हारे पास, that is 9 plus L2 is 9। ठीक है, 2 तो 2, और यहां पर अपने पास क्या हो जाएगा k under root L1 L2, k under root L1 L2 का मतलब कितना हो जाएगा, this will be 0.3 under root क्या हो जाएगा 4 इंटू कितना हो जाएगा 9, 4 इंटू 9 36 अंडर रूट कितना हो जाएगा हमारे पास 6 इंटू कितना हो जाएगा 0.3। तो इसको एक बार वापस लिख देते हैं, ये हो जाएगा 9 और 4 कितना हो जाएगा 13 प्लस 2 इंटू ये हो जाएगा मेरे पास 6 into point three that is 1.8, 1.8 into 2 that will be 3.6, 13 plus 3.6 जो हो जाएगा वो कितना बन जाएगा 16.6 हेनरी। तो इस सिस्टम का नेट एल नेट जो बनेगा that will be 16.6 henry. Question number 3 का आंसर रहेगा, अ, 4। डन। अगर यहाँ पर इस तरह से होता कि ये जो नंबर, ये जो टर्न्स हैं ये अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, अभी जो सिस्टम बन रखा है उसमें फ्लक्स सेम डायरेक्शन में है, अगर आपके पास ये टर्न्स अपोजिट डायरेक्शन में होता है या फ्लक्स की डायरेक्शन आपको ऐसे रिवर्स दे रखी होती तो आपके पास यहाँ पर क्या आता, माइनस टू एम आता। ठीक है, तो इसके लिए आपको पूरी इंफॉर्मेशन दी जाएगी। अभी आपके पास करंट भी सेम डायरेक्शन में है और फ्लक्स भी आपको बता रखा है कि फ्लक्स भी दोनों का क्या है, सेम डायरेक्शन में है, तो फ्लक्स सपोर्टिव रहेगा जिसकी वजह से म्यूचुअल इंडक्टेंस जो रहेगा वो क्या रहेगा, एडिटिव रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर 4 16.6 हेनरी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पर। Question number 4, next, figure shown, uh, contains two bulbs B1 and B2, resistor R and an inductor L. The circuit is in steady state when the switch S is turned off. Then चित्र में दो बल्ब B1 तथा B2, प्रतिरोध R तथा प्रेरकत्व L लगे हैं, परिपथ स्थायी अवस्था में है। अ, जब कुंडली S को खोलते हैं तो देखिए, तो अभी अपने पास सिचुएशन ऐसी दे रखी है। पहली इनिशियल कंडीशन मैं इधर बता रहा हूं, इधर यहां पर क्या बोल रखा है कि हमारे पास ये बल्ब्स हैं, ये सिस्टम कनेक्टेड है और अभी अपने पास ये सिस्टम जो है ये की कनेक्टेड है, की कनेक्टेड है तो सिस्टम आपका जो सर्किट रहेगा वो क्या रहेगा, स्टडी स्टेट पे रहेगा। और स्टडी स्टेट में इसकी जो सिचुएशन रहेगी, इंडक्टर क्या रहेगा, शॉर्ट सर्किट रहेगा, और इधर जो करंट फ्लो हो रही हो इस वायर में क्या होगी, करंट फ्लो होगी। तो स्टडी स्टेट की कंडीशन क्या रहेगी कि अभी इधर अपना पॉजिटिव ये रहा, सर्किट में करंट ऐसे फ्लो हो रही है एंड ये बोल रखा है परिपथ अभी स्थायी अवस्था में है, यानी कि the circuit is in steady state. ठीक है, तो अपन बात करते हैं स्टडी स्टेट में क्या रहता है। स्टडी स्टेट में ये जो इंडक्टर है, ये इंडक्टर क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट रहेगा। स्टडी स्टेट में after a long time inductor will be short circuited. तो हमारे पास सर्किट में अभी इधर की तरफ करंट जाएगी और इधर की तरफ भी करंट जाएगी, वो डिपेंड करेगा कितनी कितनी करंट ये दोनों के, ये बल्ब के रेजिस्टेंसेस पर भी डिपेंड करेगा। ठीक है, तो ये तो हो गया शॉर्ट सर्किट अभी पहले, और ये रेजिस्टेंस रहेगा, तो ऑब्वियसली इस अगर इन दोनों का रेजिस्टेंस सेम है तो नीचे वाले बल्ब में करंट क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। और स्टडी स्टेट में हमारे पास अगर अपन बात करें तो बल्ब B2 जो रहेगा उसकी ब्राइटनेस क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। ठीक है, इधर की तरफ रेजिस्टेंस आर रेजिस्टेंस एक और लगा हुआ है जिसकी वजह से इधर इफेक्टिवली करंट क्या रहेगी, कम रहेगी। इधर करंट कम रहेगी तो B1 की ब्राइटनेस क्या रहेगी, कम रहेगी। पर अपने को ये नहीं बोला हुआ है, अपने को ये बोला हुआ है कि the circuit is in steady state when switch S is turned off. अब अपन क्या करते हैं, इस स्विच को क्या कर देते हैं, खोल देते हैं। इस स्विच को जब अपन ओपन करेंगे तब सर्किट की कंडीशन क्या होगी, तो हमारे पास ये जो इधर अभी इंडक्टर में किधर करंट फ्लो हो रही है, इस इंडक्टर में इधर की तरफ करंट फ्लो हो रही है, इस इंडक्टर में इधर की तरफ यहां पर करंट फ्लो हो रही है ऐसे, ठीक है, जब मैंने इस स्विच को ओपन कर दिया है तो यहाँ पर सर्किट में क्या होगा, करंट डिक्रीज होगी, करंट इनफैक्ट आने वाली करंट तो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो इनपुट करंट यहाँ से क्या हो गया, डिस्कनेक्ट हो गया, बट आपके इस इंडक्टर में अभी मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर है और वो इस करंट के डिक्रीज होने का क्या करेगा, अपोज करेगा। इंडक्टर इस करंट के डिक्रीज होने का अपोज करेगा, तो ये एक्सटर्नल करंट जो ऐसे आ रही थी पहले, उस करंट को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। तो इस पर if this current is decreasing, इसमें पोलरिटी जो डेवलप होगी वो इस तरह से डेवलप होगी। ठीक है, रीजन कि अगर अपने पास एक ऐसा इंडक्टर है और इस इंडक्टर में ये वाली करंट जब इनपुट करंट अगर डिक्रीज हो रही होती है तो इंडक्टर इसी करंट को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा, या इसके डिक्रीज होने का क्या करेगा, अपोज करेगा। तो इसमें इस तरह से पोलरिटी डेवलप होगी। बैटरी का प्लस इधर की तरफ है, माइनस इधर की तरफ है, इंडक्टर में ऐसे करंट फ्लो हो रही है, ये करंट डिक्रीज हो रही है क्योंकि स्विच को ओपन किया है उसकी वजह से इंडक्टर में पोलरिटी डेवलप होगी और इंडक्टर का इंडक्टर में ईएमएफ जो इंड्यूस होगा उसकी पोलरिटी प्लस इधर माइनस इधर की तरफ। अब इंपॉर्टेंट बात, ये ऊपर वाला सर्किट जो है ये बना हुआ है अभी तक, तो ये जो इंडक्टर जो ये करंट फ्लो करवा रहा है ये इधर तो ऑब्वियसली फ्लो नहीं होगी, बैटरी में ये करंट नहीं जाएगी because this path is open, but this path is close. This path is close का मतलब ये करंट जो है जो इंडक्टर के ईएमएफ की वजह से यहाँ पर फ्लो होने वाली है, ये I current जो है ये इंडक्टर के की जो मैग्नेटिक एनर्जी की वजह से सर्किट में अब क्या होगी, करंट फ्लो होगी, और ये इंडक्टर जो है इस सर्किट के थ्रू डिस्चार्ज होना शुरू होगा। इंडक्टर का डिस्चार्ज, इंडक्टर आरएल सर्किट अगर डिस्चार्जिंग में होता है तो अपन जानते हैं क्या रहेगा कि करंट अब धीरे धीरे क्या होगी, एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होगी। तो ये जो इंडक्टर है वो इस रेजिस्टेंस के थ्रू डिस्चार्ज होगा और इसकी जो सारी एनर्जी स्टोर्ड है वो इस रेजिस्टेंस में क्या होगा, पावर लॉस की तरह जाएगी, that energy lost per unit time. ठीक है, तो अब आप यहाँ पर अगर देखें तो इस सर्किट में आपके पास अभी भी करंट क्या होगी, फ्लो होगी, and that current will will gradually decrease over the time. ठीक है, और अब आप देखें तो इस B1 और B2 में सेम करंट फ्लो हो रही है because this upper circuit is working. ठीक है, और इस सर्किट की करंट जो है वो धीरे धीरे क्या होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी, इसकी सारी एनर्जी जो है वो इस रेजिस्टेंस में एनर्जी लॉस की टर्म में जाएगा। ठीक है, ये एक सीरीज आरएल सर्किट हो गया जो डिस्चार्ज हो रहा है, और दोनों बल्ब जो है वो आप किसमें लग रहे हैं, सीरीज में लग रहे हैं। तो आफ्टर सम टाइम जब ये करंट जीरो हो जाएगी तो ये दोनों बल्ब भी क्या हो जाएँगे, ऑफ हो जाएँगे। दोनों बल्ब धीरे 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 आफ्टर सम टाइम जब ये करंट जीरो हो जाएगी then these bulb will turn off. ठीक है, तो इसका जो रिजल्ट रहना रहना है, both bulbs will die out but will after some time because this inductor will get discharged through this resistance. ठीक है, तो both B1 and B2 will die out with after some time, means these will not die out promptly. नहीं, अच्छा एकदम से बंद नहीं होंगे क्योंकि अभी इंडक्टर चार्ज है और ये रेजिस्टेंस के थ्रू डिस्चार्ज होगा और ऊपर वाला सर्किट अभी वर्किंग है। Both B1 and B2 will die out with some delay.
डन। एक बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है, और दोनों साथ में डिस्चार्ज होंगे क्योंकि दोनों में करंट क्या हो रही है, सेम फ्लो हो रही है। Are you getting this point? ठीक है, तो कौन पहले जाएगा और कौन बाद में जाएगा ये सारा मामला खत्म हो जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 4 का जो आंसर रहेगा that answer will be 2। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 5 पर। क्वेश्चन नंबर 5, निम्न परिपथ का प्रतिरोध बढ़ रहा है, यदि किसी क्षण परिपथ का प्रतिरोध 10 ओम हो तो परिपथ में धारा होगी। The resistance in the following circuit is increasing. इस सर्किट में रेजिस्टेंस क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। At any instance the value of resistance is 10 ohm. ठीक है, the current in the circuit will be. चलो बात करते हैं, ये रेजिस्टेंस क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अपन इसको इधर लेके आ रहे हैं जिसकी वजह से रेजिस्टेंस क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। रेजिस्टेंस इंक्रीज, उसकी वजह से सर्किट में करंट क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। सर्किट में करंट डिक्रीज होगी तो आपके पास ये जो इंडक्टर है, इस इंडक्टर में ये जो करंट आ रही है वो करंट क्या हो रही है, डिक्रीज होगी। इंडक्टर इसके डिक्रीज होने का क्या करेगा, अपोज करेगा, और इंडक्टर की पोलरिटी जो रहेगी, इंडक्टर एक्सटर्नल बैटरी को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट। आपको अगर इंडक्टर समझना है तो वो इस तरह से है कि यहाँ पर आने वाली करंट अगर इंक्रीज हो रही है तो इंडक्टर इसके इंक्रीज होने का अपोज करेगा, तो प्लस माइनस ऐसे, और इंडक्टर में अगर अंदर आने वाली करंट जो है वो डिक्रीज हो रही है तो अगर ये करंट डिक्रीज हो रही है तो इंडक्टर इस करंट को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा, या इसके डिक्रीज होने का क्या करेगा, अपोज करेगा। ठीक है, तो करंट डिक्रीज हो रही है तो आपके पास इंडक्टर में जो पोलरिटी डेवलप होगी वो इस करंट को इंक्रीज करने की टेंडेंसी रखेगा या इस करंट के अप डिक्रीज होने का क्या करेगा, अपोज करेगा, जिसकी वजह से ये ई जो रहेगा ये एक्चुअली इसको यूँ बोल सकते हैं ये एक्सटर्नल सोर्स को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। ठीक है, अब किसी इंस्टेंस पर अपने पास कितना है, ये आई, अ, रेजिस्टेंस कितना है, that is 10 ओम, तो अपन केवीएल अप्लाई कर देते हैं। बैटरी, बैटरी दोनों की पोलरिटी सेम साइड में, तो अगर अपन यहाँ पर बात करें I that will be equals to क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, ई नेट अपॉन क्या हो जाएगा, आर नेट। ठीक है, ई नेट दोनों बैटरीज या दोनों बैटरी ये 5 वोल्ट की और ये ई जो है ये बैटरी को सपोर्ट करेगा, तो ई नेट कितना हो जाएगा, 5 प्लस ई अपॉन रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा तुम्हारे पास, अभी कितना बोला हुआ है, किसी क्षण पर आपका रेजिस्टेंस कितना है, 10 ओम है, तो अपने पास जो करंट रहनी है that will be, इसको डिवाइड करता हूं, this is 0.5 plus क्या हो जाएगा ई अपॉन कितना है 10, तो this is, this current is basically, this I is basically greater than क्या हो गया 0.5 रहेगा, this I is greater than 0.5। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर हो जाएगा that I will be greater than 0.5। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 6 पर, एक बढ़िया क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किया। Question number 6, we have, uh, a coil of 4.6 henry. The inductor is, um, the current through a 4.6 henry inductor is shown in the following graph. The induced EMF during the time interval 0.5 millisecond to 6 millisecond will be.
4.6 हेनरी की एक कुंडली में प्रवाहित धारा निम्न आरेख के अनुसार परिवर्तित होती है। समयांतराल 5 मिली सेकेंड से 6 मिली सेकेंड में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान होगा। तो 5 मिली सेकेंड और 6 मिली सेकेंड देख लेते हैं। ये रहा आपका 5 मिली सेकेंड, ये रहा अपने पास 6 मिली सेकेंड। ई क्या होता है? E that is equal to L D I upon क्या रहेगा हमारे पास डी टी, और इसकी नेचर क्या रहती है? This will oppose the change in current. ठीक है, तो minus L D I by D T, magnitude L by D I by D T और माइनस ये शो करता है कि E will be opposing the rate of change of current. ठीक है, अगर अपन इस डायग्राम में देखें तो 5 और 6 के बीच में D I upon D T की बात करते हैं तो करंट कहां से कहां चेंज हुई है? इधर ये रही अपने पास करंट, ये कितने पर है? 5 पर। करंट कितनी हो गई यहां पर? 0। तो अगर अपन यहां पर इसकी बात करें final current 0, initial current कितना अपने पास 5। ठीक है, अपॉन dt, dt कितना है तुम्हारे पास 5 से 6, तो this is 6 minus क्या हो जाएगा 5, और ये कितने में है? मिली सेकेंड्स में है। ठीक है, तो ये बन जाएगा मेरे पास माइनस फाइव, छह माइनस पांच एक, इंटू टेन रेस्ट पावर कितना हो जाएगा, ये ऊपर गया तो टेन रेस्ट पावर थ्री। तो D I upon D T की वैल्यू कितनी हो चुकी है तुम्हारे पास minus five into ten raised power कितना हो जाएगा 3। ठीक है, यहाँ पर अपने को सर्किट में कुछ दे नहीं रखा तो अपन ई के लिए पहले से डायरेक्शन डिसाइड नहीं कर रहे हैं, इसलिए अपन एक्सप्रेशन में क्या कर रहे हैं, माइनस यूज कर रहे हैं। ठीक है, तो E that is equal to minus L कितने का है अपने पास, L that is 4.6, और D I upon D T की वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास माइनस फाइव इंटू कितना हो जाएगा टेन रेस्ट पावर थ्री। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो this will be plus, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो इसकी रिजल्ट आती है that is 23 into ten raised power, ये तो हो जाएगा मेरे पास 3 volt. Then E will be equal to 23 into ten raised power 3 volt. ठीक है, this will be the result. Obviously यहाँ पर ये माइनस पांच प्लस पांच जो दे रखा है वो तो केवल rate of change of current है, पर अभी तक अपने पास इंडक्टर बचा हुआ है। इंडक्टर कितना अपने पास 4.6 का, तो 4.6 से भी मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका रिजल्ट बन जाएगा 23.10 रेज़्ड पावर 3। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 आंसर नंबर 3। ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 7 पर। The potential difference V and the current I flowing through an instrument in an AC circuit are given by voltage अपने को ऐसे दे रखा है एंड करंट अपने को ऐसे दे रखी है। The power dissipated in the circuit will be, power dissipated in AC circuit P will be equals to क्या होता है हमारे पास V R M S, ये रहता है I R M S, cos क्या रहता है अपने पास फाई, और फाई क्या है हमारे पास phase difference between current and voltage. ठीक है, तो अपने को बोल रखा है ये कॉस में है और ये साइन में है, इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना हो जाएगा पाई बाई टू का। तो यहां पर अपने पास पी जो आ जाएगा ये तो सब ऐसा का ऐसा रह जाएगा, but this cos will be 90, cos 90 that is 0। तो power dissipated in the circuit will be 0 because current and voltage are in phase shift with 90 degree और are perpendicular to each other. Phasor diagram में ये दोनों एक दूसरे के क्या रहेंगे, परपेंडिकुलर रहेंगे। तो इस सर्किट में आपके पास नेट पावर डिसिपेटेड और average power dissipation will be 0। Question number 7 answer number क्या रहेगा हमारे पास 1।
बढ़िया, चलो नेक्स्ट, क्या बोल रहा है, the RMS value of an AC of 50 hertz is 10 ampere. ठीक है, अपने पास फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है, that is 50 hertz. ठीक है, और एसी जिसके लिए अपने को आरएमएस वैल्यू दे रखा है, तो करंट दे रखा है अपने को, आई आरएमएस की वैल्यू दे रखी है, I RMS that is 10 ampere. ठीक है, the time taken by alternating current to reach from 0 to maximum value, okay fine, and the peak value of the, uh, and the peak value of the current will be. 50 hertz आवृत्ति का प्रत्यावर्ती धारा का वर्गमाध्य मूल मान दिया हुआ है, अपने को शून्य से अधिकतम मान तक पहुँचने में लगने वाला समय तथा अधिकतम मान कितना होगा। तो I am कितना होता है, I M is always equal to root two times of क्या होता है, I R M S, या I R M S that is equal to I M by root two. Root two की value one point four one four into I R M S की वैल्यू कितनी दे रखी है, 10, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास 14 पॉइंट कितना हो जाएगा, 14 एम्पियर। तो पीक वैल्यू तो अपने पास कितनी हो जाएगी, 14.14, 14.14 एक तो ये रहा और 14.14 दूसरा ये रहा। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन यहां पर आगे बात करें तो हमारे पास क्या सिचुएशन रहेगा, अपने को ये पूछा हुआ है कि जीरो से मैक्सिमम, तो अपने पास एक एसी में अगर अपन देखें तो ये हो गया एक साइकिल कंप्लीट, इस जगह पर टाइम कितना रहेगा, टी। तो जीरो से मैक्सिमम अगर पहुँच रहे हैं तो इसमें जो लगने वाला टाइम जो रहेगा that time will be equal to T by four. T by four का मतलब ये कितना हो जाएगा हमारे पास, this is T को मैं लिख सकता हूं वन अपॉन एफ, तो this will be one upon four F हो जाएगा। One upon four into F की वैल्यू कितनी है, इंटू एफ की वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास 50, तो ये हो जाएगा मेरे पास एक बटा दो सौ। ठीक है, जिसको मैं लिख सकता हूं this will be zero point five into ten raise to power कितना हो जाएगा minus two, one by two point five और ten raise to power minus two, या इसको मैं लिख सकता हूं this is five into ten raise to power कितनी हो जाएगी माइनस थ्री सेकेंड। तो रिजल्ट रहेगा हमारे पास five into ten raise to power minus three second और fourteen point one four, five into ten raise to power minus three and fourteen point one four, option number 4। Done. Question number 8 का आंसर नंबर रहेगा हमारे पास कितना, 4। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 9 पर। क्वेश्चन नंबर 9, दिखाए गए परिपथ में धारिता सी एवं प्रतिरोध आर एक एसी स्रोत से श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो अपने को ये स्टेटमेंट दे रखे हैं, इन पर बात करेंगे। The diagram show a capacitor and a resistor connected in series to a AC voltage source, AC source. V1 and V2 are voltmeters and A is an ammeter. तो V1 और V2 अपना वोल्टमीटर और एक A क्या है अपना एमीटर है। तो यहां पर अगर अपन बात करें तो ये बेसिकली एक सीरीज आरसी सर्किट है। सीरीज आरसी सर्किट में क्या होता है, R, ये रहा अपने पास R, R में करंट जो होती है I और VR जो रहता है वो दोनों सेम फेज में रहेंगे। ठीक है, और अपने पास इस सर्किट में जो कैपेसिटर में वोल्टेज होता है वो हमेशा कहां रहता है, VC जो रहता है वो करंट से हमेशा pi by two phase shift में पीछे रहता है।
ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर बात करें तो readings in A and V two, ये रहा A and V two are always in same phase, तो ठीक है, एमीटर और रेजिस्टेंस के अक्रॉस V2 है तो are always in same phase, तो ये तो सही हो गया क्योंकि रेजिस्टेंस पर V2 है और A ये करंट मेजरमेंट है, ये रेजिस्टेंस का वोल्टेज मेजरमेंट है और current and voltage in resistance are in same phase. ठीक है, readings in V1 and readings in V1 are ahead in readings in V1 and ahead in phase with reading in V2। ठीक है, जो V1 और V2 की जो रीडिंग्स है वो ये बोला हुआ है कि V1 का पाठ्यांक V2 से सदैव अग्रगामी है, यानी कि इसकी जो रीडिंग है V1 की रीडिंग V2 से क्या रहेगी, आगे रहेगी। भाई ये रहा अपना कौन V1 और इसकी रीडिंग जो रहेगी वो V2, ये अपना कौन है, this is our V2। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि इसकी रीडिंग जो है V1 में रीडिंग जो रहेगी पीछे रहेगी, then reading in V1 will be behind not ahead of V2, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, आगे readings in A and V1 are always in phase, A and V1, तो ये तो अपन बात करी है कि V1 और जो I रहेगा उसमें हमारे पास जो करंट रहेगी उनमें फेज शिफ्ट कितना रहेगा, that will be pi by two. ठीक है, तो आर ऑलवेज इन फेज, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो अपने पास करेक्ट क्या हो गया है, correct is first statement is correct only. तो अपने पास नाइन्थ का आंसर रहेगा क्या, this first answer is correct. ठीक है, तो डन। एक सिंपल सर्किट है, जिस सिंपल आरसी सीरीज सर्किट है, आरसी सीरीज एसी सर्किट है, जिसमें अपन ने कुछ वोल्टेज और करंट्स के लिए बात करी। आरसी सीरीज सर्किट का डायग्राम क्या रहेगा, रेजिस्टेंस में करंट और वोल्टेज सेम फेज में, और कैपेसिटर में वोल्टेज हमेशा क्या रहेगा, करंट से pi by two phase shift में पीछे रहेगा। तो नाइन्थ क्वेश्चन अपन ने कंप्लीट किया, इसका आंसर रहेगा फर्स्ट ओनली और फर्स्ट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, दिए गए आरएलसी परिपथ में लगाया गया विभव है। ठीक है, ये अपने पास रहा कौन, 40 वोल्ट वीआर है, ये वीएल है और ये अपने पास कौन है, वीसी है, और ये सीरीज आरएलसी सर्किट है। हम लोग जानते हैं कि अपने पास करंट की अगर अपन बात करें तो VR and I will always be in same phase, ये रहेगा तुम्हारा वीआर। इंडक्टर में वोल्टेज जो रहता है वो करंट से क्या रहता है, pi by two phase shift में आगे रहता है। तो इंडक्टर का वोल्टेज क्या हो गया तुम्हारे पास, ये रहा 40। और अगर अपन बात करें तो कैपेसिटर पर वोल्टेज क्या रहता है, that is always behind the current. ठीक है, और ये 10 वोल्ट किधर है, पीछे की तरफ है। तो ये कैपेसिटर का वोल्टेज जो है वो पीछे, इंडक्टर का वोल्टेज जो है वो करंट से क्या हो गया, पाई बाई टू आगे। और वी आर की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, that is 40। पहले इन दोनों को सॉल्व करें तो 40 और 10 का रिजल्टेंट कितना हो जाएगा तुम्हारे पास, ये बन गया हमारे पास 40 माइनस दस, this will be 30। और इधर तुम्हारे पास क्या हो गया है, ये कौन है अपना 40। तो इसका जो नेट बनेगा, फेजर डायग्राम को सॉल्व करें तो this will be under root of क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, 30 स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा 40 स्क्वायर, 30 स्क्वायर प्लस 40 स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी तुम्हारे पास कितनी, 50। ठीक है, तो the applied voltage, this applied voltage will be 50 volt.
क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर रहेगा 3। Answer number 3, applied voltage will be 50 volt. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 11 पर। Question number 11, the capacity of pure capacitor is 1 farad. In DC circuits its effective resistance will be. Capacity of pure capacitor is 1 farad and effective resistance in DC circuits. किसी शुद्ध संधारित्र की धारिता 1 फैराड है, दिष्ट धारा परिपथ में इसका प्रभावी प्रतिरोध होगा। ठीक है, तो अपन ये जानते हैं, वैसे अगर अपन इसको सिस्टमेटिकली देखें तो डीसी सर्किट्स में स्टडी स्टेट में कैपेसिटर क्या हो जाता है, ओपन सर्किट हो जाता है। In steady state capacitor will be open circuited for DC circuits. RC DC circuit की बात कर रहा हूं। अगर ऐसे नहीं चलना है तो अपन ऐसे भी देख सकते हैं कि XC की वैल्यू क्या होती है तुम्हारे पास, that is 1 upon omega C, और ये हो जाएगा मेरे पास 1 upon this is 2 pi F into क्या हो जाएगा C, this is XC। ठीक है, डीसी की फ्रीक्वेंसी रहती है that is 0, तो डीसी की फ्रीक्वेंसी 0 रहेगी तो XC की वैल्यू this is 0, तो 1 upon 0 this will be infinite. Then the impedance offered और the effective resistance of capacitor will be infinite, या capacitor will be open circuit. ये स्टडी स्टेट की बात है। ठीक है, तो आप either you see by AC behaviour कि XC की वैल्यू ये है और फ्रीक्वेंसी 0 है, या फिर तुम डीसी के स्टडी स्टेट की बात करो। ठीक है, तो अपने पास रिजल्ट जो रहेगा that will be infinite. 11th का आंसर रहेगा 2। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 12 पर। Question number 12, the choke coil in an AC circuit what does do. किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में चोक कुंडली क्या करती है? तो चोक कुंडली या चोक कॉइल जो होता है that is basically a series RL circuit. ठीक है, ये अपने पास एसी सर्किट है और ये अपने पास एल है, ये आर है, और चोक कॉइल जो है इस कॉम्बिनेशन को हम लोग चोक कॉइल बोलते हैं, that is series RL circuit. और इसकी प्रॉपर्टी ये रहती है कि इसके लिए XL is greater greater than रहता है आर। XL और is greater greater than R करने का मतलब ये होता है कि अगर अपन बात करें कॉस फाई, वो क्या रहता है आर बाई जेड। ठीक है, तो सिस्टम का जेड क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, Z that is under root of ये हो गया मेरे पास आर स्क्वायर प्लस क्या रहेगा एक्सएल स्क्वायर। इस एक्सएल की वैल्यू बहुत बड़ी होने की वजह से जेड की वैल्यू क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, जेड की वैल्यू इंक्रीज होने की वजह, आर की वैल्यू कम और जेड की वैल्यू इंक्रीज होने की वजह से पावर फैक्टर क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। पावर फैक्टर डिक्रीज होने की वजह से सर्किट में इफेक्टिव पावर कंजप्शन क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, और अगर अपन इस सर्किट में फ्लो होने वाली करंट की बात करें तो आई क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, that I will be equal to this is V upon या ई अपॉन क्या लिख सकते हैं अपन, जेड। तो ये बन जाएगा we upon क्या हो जाएगा मेरे पास under root R square plus क्या हो जाएगा एक्सएल स्क्वायर, जिसमें एक्सएल की वैल्यू बहुत ज्यादा है, एक्सएल की वैल्यू बहुत ज्यादा है आर के कंपेरिजन में, तो इसकी वजह से Z इंक्रीज हो जाएगा, Z इंक्रीज होने की वजह से करंट क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो इफेक्टिवली चौक कॉइल करती क्या है, सर्किट में करंट को कम करके सर्किट का पावर कंजप्शन क्या करती है, रिड्यूस करती है, क्योंकि इससे क्या होगा, पावर फैक्टर कम होगा और करंट भी क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो choke coil decreases the current in the circuit. ठीक है, ये इसका दोनों, दोनों, दोनों एडवांटेज हैं। दूसरे एडवांटेज की इस क्वेश्चन में बात नहीं कर रखी है, बट दूसरा एडवांटेज ये है कि ये सर्किट में करंट कम करके सर्किट का पावर कंजप्शन क्या करती है, रिड्यूस करती है। पावर कंजप्शन कैसे रिड्यूस करती है कि यहाँ पर आर की वैल्यू तो क्या रहेगी, कम रहेगी, और इफेक्टिवली इस आर के कंपैरिजन में जेड की वैल्यू क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, जिसकी वजह से कॉस फाई क्या रहेगा, कम। Power consumption V R M S I R M S cos phi, cos phi कम तो पावर कंजप्शन क्या रहेगा, कम। ठीक है, तो धारा को कम करती है या it reduces the, it reduces the power consumption in the circuit. अगर और भी पूछा जाए तो पावर कंजप्शन भी रिड्यूस करती है। क्वेश्चन नंबर 12 ये रहेगा हमारे पास, reduces the current. Question number 13 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, यदि ई तथा बी क्रमशः विद्युत चुंबकीय तरंगों के विद्युत व चुंबकीय क्षेत्र सदिश हो तो चुंबकीय विद्युत चुंबकीय तरंगों की संचरण की दिशा होगी। If E and B represent the electric and magnetic fields vectors the elect of electromagnetic wave, the direction of propagation of electromagnetic wave is along. ठीक है, तो हमेशा डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन जो होता है, संचरण की दिशा जो होती है वो E क्रॉस B की डायरेक्शन में होती है। Electro, electromagnetic wave it propagates in direction perpendicular to the electric field and magnetic field, which are both are perpendicular. E vector और B vector दोनों परपेंडिकुलर रहेंगे और डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन जो रहेगा वो E और B दोनों के क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा, और उसकी डायरेक्शन जो रहेगी that will be in the direction of E cross B. That याद रखना है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है। 13 आंसर विल बी 4। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 14 पर। क्वेश्चन 14 ये बोल रहा है that light with an energy flux of 20 watt per meter square, चलो बढ़िया बात बोल रखी है, falls and on an non reflective surface, non reflective या एब्जॉर्प्शन या परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस पर लाइट इंसिडेंट हो रही है। If the surface has an area of this much, the total momentum delivered, total momentum delivered for complete absorption during 30 minute is. ऊर्जा फ्लक्स 20 वाट प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रकाश एक अपरावर्ती पृष्ठ पर अभिलंबवत आपतित होता है। पृष्ठ का क्षेत्रफल 30 सेंटीमीटर स्क्वायर हो तो 30 मिनट में पूर्ण अवशोषण के लिए प्रदत्त संवेग होगा। ठीक है, अब एनर्जी फ्लक्स आपको बोल रखा है, ठीक है, एनर्जी फ्लक्स आपको बोल रखा है तो आपको ये देखना है कि आपको एक्चुअली क्या बोला हुआ है। This is watt per centimetre square, कहने का मतलब ये आपको दे रखा है पावर पर यूनिट एरिया।
बेसिकली ये इंटेंसिटी दे रखी है। इंटेंसिटी क्या होती है? Intensity is energy per unit area per unit time, ठीक है। और एनर्जी पर यूनिट टाइम को हम लोग क्या बोल सकते हैं? This is power per unit area. और इसकी वैल्यू आपको कितनी दे रखी है? That is 20 watt per centimetre square. Centimetre square दे रखा है अपने पास, एरिया ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर में ही है, तो अपनी को चिंता करने की जरूरत नहीं है। सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब आगे यहाँ पर अपन देखें तो हमारे पास क्या रहेगा, अ, अपने को टोटल मोमेंटम कैलकुलेट करना है। What is the momentum transferred. तो ये क्या है अपने पास, power upon area that is 20, ठीक है। तो पावर को कितना लिख सकता हूं मैं, 20 इंटू एरिया, और एरिया की वैल्यू कितनी है मेरे पास, that is 30। तो मैंने ये 30 लिख दिया, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा तुम्हारे पास 20 और 30 600 हो जाएगा, ठीक है। और सेंटीमीटर स्क्वायर से इसमें पर यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर आ रहा था और इधर सेंटीमीटर स्क्वायर ऊपर आ जाएगा, तो सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर कैंसिल। तो यूनिट्स की अब अपने को चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये हो गया अपने पास कौन, पावर, ठीक है। पावर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, this is force into क्या रहता है हमारे पास, force, the force applied by electromagnetic wave on the surface. और ये हो जाएगा मेरे पास क्या, फोर्स इंटू वेलोसिटी, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वेलोसिटी कितनी होती है, that is c, that is speed of light, ठीक है। पावर ये बिल्कुल वही फॉर्मूला है, P is equals to F into कितना होता है, V, F into V, ये कितना हो गया तुम्हारे पास 600, ठीक है। फोर्स को हम लोग क्या बोल सकते हैं, एब्जॉर्बिंग सरफेस के लिए फोर्स क्या रहता है, P upon F is equals to dP upon dt। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में फोर्स क्या हो जाएगा, P upon T, P upon T। अगर आपके पास रिफ्लेक्टिंग सरफेस होती तो फोर्स हो जाता टू पी अपॉन टी, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्स की वैल्यू हो जाएगी, this force is basically P upon T into क्या हो जाएगा C, that is equals to कितना हो गया तुम्हारे पास 600, ठीक है। इसको अगर अपन देखें तो this will be, ये हो गया। अब ये पावर था और ये मोमेंटम है, मोमेंटम के लिए मैं पी एम लिख देता हूं, momentum, momentum this will be equals to 600 into कितना हो जाएगा टी अपॉन क्या हो जाएगा C, that is 3 into ten raise to power कितना हो जाएगा तुम्हारे पास, टेन रेस टू पावर कितना हो जाएगा ये 8। टी कितना है, 30 मिनट है, 30 मिनट में क्या हो जाएगा, 30 इंटू 60 सेकंड की बात करें तो ये हो जाएगा मेरे पास क्या क्या डेटा बन जाएगा, 600 इंटू ये हो जाएगा मेरे पास कितना 30 इंटू कितना हो जाएगा ये 60 सेकंड आ गए ये, this is 3 into ten raise to power कितनी हो जाएगी तुम्हारे पास 8, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं, 1 2 3 4 हो गया, ये 4 गया, इधर बन जाएगा तुम्हारे पास कितना 3 से ये 1 3 गया तो this will be 36, और इधर 4 गए तो this is 36 into ten power कितना हो जाएगा माइनस फोर, ठीक है। तो 36 into ten power minus four, this will be the answer. एक बढ़िया क्वेश्चन। अगर यहां पर रिफ्लेक्टिंग सरफेस होती तो ये फोर्स जो है वो टू पी अपॉन कितना हो जाता, टी हो जाता। कैलकुलेशन 600, टी की वैल्यू 30 इंटू साठ, तीस इंटू साठ, एक दो तीन चार गए तो टेन रेस टू पावर फोर बचेगी, टेन रेस टू पावर फोर ऊपर आ जाएगी। इधर मेरे पास 30, 3 से 3 गए, 6 इंटू छह कितना हो जाएगा 36, 36 into ten raise to power minus four, momentum transferred on the surface. एक बढ़िया क्वेश्चन, चलते हैं, इसका आंसर जो बन जाएगा 14 का, that will be 2।
Thirty six into ten power minus four, उधर माइनस फाइव भी लिखा हुआ है, माइनस फोर। फोर्टीन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। The source of electromagnetic waves can be when a charge is accelerated it produce electric field, magnetic field and electromagnetic wave. तो आपको ये पता करना है कि इनमें से कौन सी सिचुएशन है जिसमें चार्ज एक्सेलरेटेड हो। Charge moving with constant velocity, constant velocity acceleration zero, ये तो नहीं रहेगा। Moving in circular orbit, circular orbit में सर्कुलर मोशन में जब रहेगा तो उस पर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन रहेगा। कहने का मतलब चार्ज अभी क्या है, एक्सेलरेटेड है, तो वो क्या प्रोड्यूस करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस करेगा। तो 15 का आंसर हो जाएगा 2। एट रेस्ट नहीं, जब नन ऑफ these की बात ही नहीं होती, जब अपने पास ऑप्शन आ ही गया है, ठीक है, तो 15 का आंसर हो जाएगा 2। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 16 पर। Question number 16, the current in series LCR circuit will be maximum when omega is. एक एलसीआर श्रेणीक्रम परिपथ में ओमेगा के किस मान के लिए धारा अधिकतम होगी? धारा अधिकतम आई मैक्सिमम कब होगा? जब जेड क्या होगा, मिनिमम होगा। जेड कब मिनिमम होता है? जब आपके पास रेजोनेंस होता है। रेजोनेंस की कंडीशन, रेजोनेंस की कंडीशन क्या होती है? XL that will be equals to XC, ठीक है। उस टाइम पर क्या रहेगा तुम्हारे पास, ओमेगा एल बराबर क्या रहेगा, वन अपॉन ओमेगा सी। तो यहाँ से भेज देते हैं उधर, omega square that will be equals to one upon क्या हो जाएगा एल सी, या ओमेगा की बात करें तो that will be one upon root क्या हो जाएगा L C. Current will be maximum at resonance and impedance will be minimum. तो one upon root L C, one upon root L C. 16 का आंसर हो जाएगा 4, omega will be one upon root L C. ये under root you can understand it, this is one upon root L C, ठीक है। तो 16 का आंसर अपना रहेगा 4। At, at state of resonance current will be maximum. Done. Question number 17. The electric field vector of electromagnetic wave in vacuum is represented by this. Okay. The frequency of wave is 20 megahertz and it is propagating along positive z direction. ठीक है. At this point magnetic, magnetic field vector will be. निर्वात में विद्युत चुम्बकीय तरंगों का वैद्युत क्षेत्र सदिश इस प्रकार से दिया जाता है, 6.3 जे के दे रखा है अपने को, तथा तरंगों की आवृत्ति हमारे पास 20 मेगाहर्ट्ज है। ये तरंगे धनात्मक जेड दिशा में संचरित हैं, ठीक है। तो उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र सदिश का घटक होगा, ठीक है। तो पहले तो मैं यहाँ पर आपको थोड़ा समझाने के लिए, ये अपने पास हो गई एक्स डायरेक्शन, ये अपने पास हो गई वाई डायरेक्शन, और ये रही मेरे पास कौन, जेड डायरेक्शन, ठीक है। अब आपको ये बोला हुआ है कि सिचुएशन इलेक्ट्रिक फील्ड किधर की तरफ है, जे कैप में है, यानी कि आपका इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर जो है, this electric field vector is in this direction, ठीक है, और these, uh, waves are propagating along positive z direction. तो ये रहा तुम्हारा positive z direction, this is your positive z direction. तो प्रोपोगेशन किधर की तरफ है? प्रोपोगेशन इधर की तरफ है, this is propagation, या इसको मैं बोल सकता हूं इसका वेलोसिटी वेक्टर जो क्या रहेगा, लाइट वेलोसिटी के बराबर रहेगा, ये इधर की तरफ है। प्रोपोगेशन हमेशा किधर होता है, that velocity vector will be along की, अ, ये रहेगा हमारे पास ई क्रॉस बी की डायरेक्शन में, ठीक है। बी की वैल्यू क्या होनी है उसके लिए बाद में बात करेंगे, पहले अपन देखते हैं कि अपने को रिजल्टेंट चाहिए इधर की तरफ। राइट हैंड रूल अप्लाई करेंगे, E cross B, E cross B अगर अपन देखें तो हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर जो रहेगा वो रहेगा इस ई के क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा, ठीक है। अब यहां पर वी या स्पीड या प्रोपोगेशन इधर की तरफ है, तो ई क्रॉस बी अगर मैं देखता हूं, ई क्रॉस बी इस इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर के परपेंडिकुलर, या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर वाई एक्सिस पर आपका इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है और जेड एक्सिस पर हमारे पास क्या है, प्रोपोगेशन है। तो बी जो हो सकता है वो एक्स एक्सिस पर ही होगा, और एक्स एक्सिस पर किधर रहेगा, ई क्रॉस बी जो है वो पॉजिटिव बनना चाहिए, तो ई क्रॉस बी ये हो गया आपका कौन, पॉजिटिव डायरेक्शन। तो ई क्रॉस बी अपना पॉजिटिव डायरेक्शन कहने का मतलब आपके पास मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर जो है वो इधर की तरफ होना चाहिए। ये रहा right hand rule, E cross B perpendicular outward, ठीक है। और ये डायरेक्शन जो रहेगी this will be minus x direction, ठीक है। तो बी वेक्टर जो आना है वो माइनस आई कैप में आना है, तो बी वेक्टर जो आना है माइनस आई कैप में ये भी आ रहा है और माइनस आई कैप में ये भी आ रहा है। तो पहला और चौथा ऑप्शन है जिसके लिए अपने को बात करनी है, बी का मैग्नीट्यूड हम लोग जानते हैं that E upon B is always equals to क्या रहेगा, सी। तो बी की अगर मैं बात करूं तो that is E upon क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, सी। ई की वैल्यू ई इज 6.3 और सी की वैल्यू 3 इंटू टेन रेज़ पावर कितना रहेगा, 8। तो इसको अगर अपन सॉल्व करें तो ये बन जाएगा मेरे पास 2.1 इंटू टेन रेज़ पावर कितना हो जाएगा, minus eight. This will be magnetic field और इसकी डायरेक्शन जो रहेगी that will be along minus x, minus x direction. तो इसमें ये नहीं बन रहा है, 2.1 into ten raised power minus eight, that is along negative x direction, minus 2.1 into ten raised power, um, minus eight along और आई कैप माइनस के साथ में इधर आई कैप, ठीक है। तो this is, this is basically propagating along negative x direction, ठीक है। तो एक इंटरेस्टिंग सा सिचुएशन है, आप लोग हमेशा ध्यान रखें, electromagnetic wave propagate in the direction of E cross B. तो यहां पर अपने को वैसे ये तो दे ही रखा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर किधर की तरफ है, वाई डायरेक्शन में है, प्रोपोगेशन जेड डायरेक्शन में है, तो अब मैग्नेटिक फील्ड जो आना है वो इन दोनों के परपेंडिकुलर जाना है, तो वो एक्स डायरेक्शन में जाना है, तो एक्स में प्लस एक्स में जाएगा या माइनस एक्स में जाएगा, तो वो अपन ई क्रॉस बी के अकॉर्डिंग देखेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 17 अपन ने कंप्लीट, कंप्लीट किया। अब अपन बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 पर।
A circular loop of radius A is rotating about its central perpendicular axis with angular velocity omega in magnetic field B as shown in figure. Find out the induced EMF in the loop. Uh, A त्रिज्या का वृत्तीय लूप लंब केंद्र अक्ष, लंब केंद्र अक्ष का मतलब होता है केंद्र से गुजरने वाली लंबवत अक्ष। ये रही तुम्हारी लंब केंद्र अक्ष। मैं चित्रानुसार घूर्णन कर रहा है, ऐसे घूम रहा है ये, ठीक है। लूप में प्रेरित ईएमएफ होगा, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड आपको कांस्टेंट बोल रखा है, लूप ऐसे मूव कर रहा है, इसमें से जो भी फ्लक्स पास हो रहा है वो फ्लक्स जो रहेगा phi that is equal to B into क्या रहेगा, ए। बी कांस्टेंट, इसका एरिया अभी कांस्टेंट, जिसकी वजह से फाई क्या हो जाएगा तुम्हारे पास कांस्टेंट, जिसकी वजह से E that will be equal to d phi upon क्या हो जाएगा अपना dt, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या रहेगा zero. The EMF induced in the loop will be zero. यहां पर कोई ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा, ठीक है, because it is rotating in this way. अगर ये यहां पर ऐसे रोटेट हो रहा होता तो मामला कुछ और होता, ठीक है, बट अभी आपके पास फ्लक्स क्या है, इससे कांस्टेंट है, तो ईएमएफ इंड्यूस कितना रहेगा, जीरो रहेगा। तो 18 का आंसर आ जाएगा अपने पास 4। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पर। A rectangular loop with sliding connector of length L, that is 1 meter, 1 meter, is situated in a uniform magnetic field of B, that is 2 Tesla, perpendicular to the plane of loop. Resistance of connector is 2 ohm. जो कनेक्टर है उसका रेजिस्टेंस कितना दे रखा है अपने को, 2 ओम दे रखा है। 2 resistance 6 ohm and 3 ohm are connected as shown in figure, ठीक है। The external force required to keep the connector moving with the constant velocity. Okay, एक मीटर लंबाई का एक संयोजक जिसका प्रतिरोध 2 ओम है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र 2 टेस्ला जो कि तल के लंबवत नीचे की ओर है उसमें गति कर रहा है। इसमें अपने पास 6 ओम और 3 ओम के अतिरिक्त प्रतिरोध और है, चित्रानुसार जुड़े हुए हैं। इस संयोजक को नियत वेग v is equals to यहां पर 2 मीटर पर सेकंड से चलाने के लिए आवश्यक बाह्य बल का मान होगा, ठीक है। तो अभी अगर अपन देखें तो इसकी पोलरिटी पहले डिसाइड करते हैं। ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को क्या कर रहा है, कट कर रहा है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को जब कट करेगा तो इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, और इस ईएमएफ की पोलरिटी कैसे दी जाएगी, V cross B की डायरेक्शन में क्या रहेगा, पॉजिटिव टर्मिनल रहेगा। ये रहा तुम्हारा V, ये रहा तुम्हारे पास B, पॉजिटिव टर्मिनल जाएगा इधर, नेगेटिव टर्मिनल जाएगा इधर, ठीक है। और ये जो ईएमएफ इंड्यूस होता है उस इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू कितनी होती है, that E is B V क्या रहेगा, बी वी एल रहेगा, ठीक है। इसका रेजिस्टेंस, खुद का रेजिस्टेंस दे रखा है, वो रेजिस्टेंस कितना अपने पास, that is 2 ohm. Connector का रेजिस्टेंस जिसका प्रतिरोध कितना है, 2 ओम है। The resistance of the connector is 2 ohm. तो इस सर्किट को अगर मैं बनाऊं तो ये इफेक्टिवली सर्किट कैसे बन जाएगा, अपने पास इधर कौन लग रहा है, ये कौन है, 6 ओम। अपने पास इधर लग रहा है एक 2 ओम का रेजिस्टेंस और पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर वाली बैटरी, ये हो गया तुम्हारा कौन, ई, जिसकी वैल्यू कितनी रहेगी, BVL। और इधर कौन लग रहा है तुम्हारे पास, ये हो गया अपने पास 3 ओम, ठीक है।
अब आगे यहाँ पर होना क्या है, इसकी वजह से एक्सटर्नल सर्किट जो रहेगा, ये यहाँ पर अपन इस बैटरी की वजह से देखें तो यहाँ से कुछ करंट फ्लो होगी, that current will be I, यानी कि इसमें से कुछ करंट फ्लो होगी, that is induce current, ठीक है। और अगर अपन यहाँ पर बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, एक कनेक्टर जिसमें हमारे पास क्या रहेगा, I current इधर की तरफ फ्लो हो रही है, एक वायर जिसमें करंट I इधर फ्लो हो रही है, तो आई क्रॉस बी, इस पर एक फोर्स लगेगा पीछे की तरफ, that is magnetic force on wire. This F will be what, B I L. और अपने को अगर इसको कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाना है, 2 मीटर पर सेकंड की कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाना है, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में ये जो फोर्स लग रहा है उस फोर्स को आपको क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा, क्योंकि कांस्टेंट वेलोसिटी यानी कि एक्सेलरेशन जीरो, और एक्सटर्नल सोर्स जो है वो एक्सटर्नल एजेंट जो है वो इसको पकड़ के इधर की तरफ ऐसे फोर्स लगा के इसको इधर खींचेगा, ठीक है। और this F external should be equal to B I L, तब जाके इसका एक्सेलरेशन जीरो, इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। तो अपने को जो, जो पूछा है that what is the force required to keep the connector moving, तो what is the external force required, F E, that should be equal to B I into कितना रहेगा, एल। इतना फोर्स इस पर इधर की तरफ लगेगा, इस पर क्यों लगेगा, क्योंकि इसकी इंड्यूस करंट इधर की तरफ फ्लो हो रही है, तो आई क्रॉस बी की वजह से इस पर पीछे की तरफ ऑब्वियसली इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो इसकी मोशन का क्या करेगा, अपोज करेगा, और वो अपोज कौन है, ये बी I L force. तो अपन चाहते हैं कि ये मूव करता रहे, ये मूव करता रहे, उसके लिए अपने को इधर फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, और ये कितना रहेगा हमारे पास, बी I L, ठीक है। अब आई की बात करते हैं, तो यहाँ पर आई कैलकुलेट कर लेते हैं, पहले ईएमएफ इंड्यूस कैलकुलेट करें। बी, बी की वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास, that is 2 Tesla, ये रहा 2। आई वी की वैल्यू अपने को कितने से चलाना है, 2 मीटर पर सेकंड से, ये 2। एल की वैल्यू ये कितना है अपने पास, 1 मीटर, 2 इंटू 2 ये हो गया मेरे पास 4, तो ई की वैल्यू कितनी हो गई, 4, ठीक है। अब ये यहाँ पर देखें तो 6 और 3 क्या है, दोनों पैरेलल में है। 6 और 3 का पैरेलल कॉम्बिनेशन जो बनेगा 6 इंटू तीन अपॉन छह प्लस तीन, दो ओम बनेगा, ठीक है। तो इफेक्टिवली ये जो सर्किट बन जाएगा तुम्हारा, ये सर्किट ऐसा हो जाएगा कि इधर अपने पास ये 2 ओम है, ठीक है, ये अपने पास 4 वोल्ट का ईएमएफ है, this is 4 volt, ठीक है, और इधर अपने पास क्या हो चुका है, ये 6 और 3 का इक्विवेलेंट कितना हो गया, 2। तो 2 और 2 सीरीज में आ जाएँगे और उसकी वजह से आई की वैल्यू जो आ जाएगी तुम्हारे पास कितनी आ जाएगी, 1 एम्पियर आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो करंट अपने पास इंड्यूस करंट जो फ्लो हो रही है, that induce current will be equal to 4 2 plus 2, ये दोनों रेजिस्टेंस सीरीज में हुए तो उसकी वजह से यहाँ पर इंड्यूस करंट जो फ्लो होगी that is 4 upon 2 plus 2 plus 2, ये बन जाएगा मेरे पास कितना, 1 एम्पियर का, ठीक है। तो आई की वैल्यू हो जाएगी अपने पास कितनी, 1 एम्पियर। मैग्नेटिक फील्ड बोलो कितना है, 2, आई की वैल्यू कितनी है अपने पास, 1, और लेंथ वापस अपने पास कितनी है, that is 1। तो that external force necessary that will be equal to 2 newton, 2 newton का एक्सटर्नल फोर्स अपने को चाहिएगा, ठीक है। तो 19 का आंसर रहेगा हमारे पास कितना, 3, that will be 2 newton. एक बढ़िया क्वेश्चन है जिसमें दोनों कॉन्सेप्ट है, force on current carrying conductor as well as अपन यहाँ पर बात कर रहे हैं EMF induce in the moving conductor. तो यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस क्या रह जाएगा मूविंग कंडक्टर में बीवीएल, और force on current carrying wire कितना रहेगा बीआईएल। और अगर आप इसको कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करना चाहते हैं तो इतना फोर्स अपने को बाहर से अप्लाई करना पड़ेगा, वायर को पकड़ के अपने को खींचना पड़ेगा, and that force required for this condition is 2 newton. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 20 पर। एक स्थिर प्रतिरोध आर वाले लूप से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स में समय के साथ परिवर्तन समयांतराल टी के लिए समीकरण दिस द्वारा दिया जाता है। परिपथ में प्रेरित धारा का प्रारंभिक मान होगा। The magnetic flux linked with the stationary loop of resistance R varies with respect to time during the time period this is given by this equation. The initial induced current in the circuit will be phi दे रखा है, phi ये ऐसा दे रखा है तो इसको अपन क्या कर लेते हैं, सिंपल कर लेते हैं। ये पूरा एक टाइम टाइम ड्यूरेशन है और ये स्मॉल टी जो है that is variable, ठीक है। तो ये हो जाएगा A T capital T minus का कौन हो जाएगा तुम्हारा ए स्मॉल टी का क्या हो जाएगा स्क्वायर। तो अगर मैं ई की बात करूं तो ई का magnitude that is d phi upon क्या हो जाएगा डी टी, इसका डिफरेंशिएशन। तो स्मॉल टी ये कांस्टेंट टाइम है ड्यूरिंग दिस पीरियड, तो ये कांस्टेंट टाइम है, वेरिएबल टाइम कौन है स्मॉल टी है। तो वेरिएबल इसका टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन क्या बनेगा तुम्हारे पास ए टी माइनस इसका टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन टू ए टी, ये हो गया तुम्हारे पास ईएमएफ इंड्यूस। अगर करंट की बात करनी है तो करंट क्या हो जाएगा ई अपॉन क्या है अपना R that is equal to A T minus two A small T upon क्या हो जाएगा अपने पास आर। आपको पूछा हुआ है इनिशियल इंड्यूस करंट, इनिशियल का मतलब क्या होता है t is equals to zero, t is equals to zero तो अपन अगर अपन I initial की बात करें, I initial small T की वैल्यू क्या रखनी है जीरो, तो स्मॉल टी की वैल्यू जीरो रखने पर टर्म क्या बचेगी हमारे पास ए कैपिटल टी अपॉन क्या बन जाएगा R, A capital T upon R सबसे पास वाला ऑप्शन मेरे लिए that is 4, A T upon R. एक सिंपल क्वेश्चन, एक बढ़िया question, question number 20 A T upon R. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 21 पर। A vertical bar magnet is dropped from the shown position of the position on the axis of a fixed metallic coil as shown in figure 1. ठीक है। In figure 2, the magnet is fixed and the horizontal coil is dropped. The acceleration of the magnet and the coil are A1 and A2 respectively. Then, okay. यहाँ पर अपने पास क्या है कि पहले ये कॉइल फिक्स है और मैग्नेट को अपन गिरा रहे हैं, तो उस टाइम पर इसका एक्सेलरेशन जो है वो कुछ अपने को बोला हुआ है A1। इधर मैग्नेट फिक्स है और अपन कॉइल को गिरा रहे हैं तो इसका जो एक्सेलरेशन है that is A2, ठीक है। और दोनों केसेस में यहां पर इस कॉइल से पास होने वाला फ्लक्स क्या होगा, चेंज होगा। कॉइल से पास होने वाला फ्लक्स चेंज होगा और इसमें करंट जो इंड्यूस होगी वो इंड्यूस करंट उस रीजन का अपोज करेगी जिसकी वजह से ये जनरेट हो रहा है। किसकी वजह से, इधर मैग्नेट पास होने की पास आने की वजह से इसमें करंट इंड्यूस होगी, जिसकी वजह से इस मैग्नेट के पास आने का क्या करेगा, अपोज करेगा। तो A1 की वैल्यू जो रहेगी, ये पहले अगर केवल ऐसे ही गिर रहा होता तो किससे गिरता, जी से गिरता, पर अब अपन ने कॉइल लगा रखी है और कॉइल क्या कर रही है, इसके गिरने का अपोज कर रही है, तो A1 की वैल्यू जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, जी से थोड़ी सी कम हो जाएगी, क्योंकि ये कॉइल जो है उस मैग्नेट के गिरने का अपोज करेगी। ठीक है, वापस अब यहाँ पर ये कॉइल जो है इससे अपने पास फील्ड लाइंस अंदर की तरफ आ रही है, ठीक है, साउथ पोल है और ये फील्ड लाइंस अंदर की तरफ आ रही है। इफेक्टिवली जब ये दूर है तब इसमें से फील्ड लाइंस कम पास हो रही है, और ये जब पास आएगा तो फील्ड लाइंस इसमें से क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यानी कि यहाँ पर इस कॉइल से क्या हुआ है, फ्लक्स चेंज हुआ है, तो इसमें भी करंट इंड्यूस होगी और वो जो इंड्यूस करंट रहेगी वो इस कॉइल के गिरने का क्या करेगी, अपोज करेगी। कॉइल के गिरने का अपोज करेगी, या तो ये कॉइल जो है वो इधर की तरफ चली जानी चाहिए अगर अनबैलेंस सिचुएशन है। अगर बैलेंस सिचुएशन में ये नीचे भी गिर रहा है तो भी इसका एक्सेलरेशन जो रहेगा वो जी से क्या रहेगा, कम रहेगा, क्योंकि अब इसमें जो इंड्यूस करंट है वो इसके गिरने का क्या करेगा, अपोज करेगा, because it is moving towards the magnet. तो आइदर मैग्नेट मूव्स और coil moves, EMF will be induced in the coil, and this A2 will also be less than G. A1 and A2 both are less than G. ठीक है, ये तो फैराडे का बेसिक लॉ जो था उसमें भी उसने स्टेटमेंट दिया था कि आइदर मैग्नेट मूव्स और coil moves, EMF will be induced in the coil which will oppose the motion of, um, uh, which will oppose the relative motion between coil and the magnet. ठीक है, तो एक simple question, A1 will be less than G and A2 will also be less than G. Question number अपन चलते हैं 22 पर। 22, a uniform magnetic field exists in a region given by, एक मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है अपने को, बढ़िया। A rod of length 5 meter is placed along y axis, length अपने को दे रखा है कितना, y axis पर, is moved along x axis with a constant speed 1 meter per second, then the induced EMF in the rod will be. चलो एक बढ़िया मुद्दा आया है, अच्छी अच्छी बात है ये क्वेश्चन। देखो ये बी दे रखा है, लेंथ अपने पास 5 मीटर की दे रखी है और वाई एक्स के अनुदिश इसको रखा गया है, और अपने पास वेलोसिटी जो दे रखी है that is 1 metre per second, it is moving along x axis. तो मैग्नेटिक फील्ड तो लिखा ही हुआ है, ये एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रहा है तो इसका वेलोसिटी वेक्टर मैं लिख सकता हूं, मैग्नीट्यूड कितना, 1, मूव किधर कर रहा है, एक्स एक्सिस पर। लेंथ या इसको अपन ने वाई एक्सिस के अलोंग रखा हुआ है तो इसका लेंथ वेक्टर जो रहेगा that length vector is, uh, 5, और किधर रखा हुआ है, वाई एक्सिस पर, तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, जे कैप। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? अब जो BVL EMF जो इंड्यूस होता है वो बेसिकली इस तरह से दिया जाता है, that is L vector dot this is V vector cross रहेगा अपने पास क्या, बी वेक्टर।
तो एल वेक्टर के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले अपन बात कर लेते हैं V cross B. V क्या तुम्हारा वन आई कैप, और अपने को यहां पर पता करना है that is one I cap. मैं बात कर रहा हूं V vector cross B vector के लिए, ठीक है, ये टर्म अपने को चाहिए यहां पर। तो this is one I cap V cross product with अपने पास मैग्नेटिक फील्ड कितना है, ये कौन है थ्री आई कैप प्लस कितना हो जाएगा फोर जे कैप प्लस क्या हो जाएगा फाइव के कैप, ये दे रखा है। तो मैं जब इसका इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो आई क्रॉस आई कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। इधर बनेगा मेरे पास वन इंटू फोर फोर और ये बनेगा I cap cross, I cap cross क्या बन जाएगा जे कैप। तो एल वेक्टर की वैल्यू रखते हैं that is five, कौन है तुम्हारा J cap, dot product with V cross B, और we cross B की वैल्यू पहली टर्म आई क्रॉस आई क्या हो गया जीरो, दूसरी टर्म वन इंटू फोर क्या हो जाएगा फोर ब्रैकेट में पहले आई बाद में जे, तो this will be I cap cross क्या हो जाएगा तुम्हारा जे कैप, फर्स्ट टर्म, ठीक है। नेक्स्ट आगे ये ये टर्म सॉल्व, ये टर्म सॉल्व, अब अपने पास ये रहेगा वन इंटू फाइव प्लस पे क्या हो जाएगा फाइव, और अब आई पहले और के बाद में, क्रॉस प्रोडक्ट में ऑर्डर का भी ध्यान रखना होता है। तो ये क्या बन जाएगा तुम्हारे पास आई वेक्टर क्रॉस क्या हो जाएगा हमारे पास के वेक्टर, ठीक है। इधर ये बन गया तुम्हारे पास five J cap dot product with four I cross J, I cross J is K cap, ठीक है, plus five I cross K that is what minus J cap, I cross K minus J cap, ठीक है। अब इसका डॉट प्रोडक्ट करना है, इन दोनों वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट, तो जे वाला जे वाले से मल्टीप्लाई होगा, जे वाला के वाले से मल्टीप्लाई होगा, तो उसका तो क्या हो जाएगा जीरो, जे वाला जे वाले से multiply that is J dot J, this is what five into five twenty five, और इनफैक्ट ये रहेगा मेरे पास माइनस, तो ईएमएफ इंड्यूस जो रहेगा वो क्या रहेगा ट्वेंटी फाइव, माइनस इस वजह से आ रहा है कि इसके मोशन का क्या होगा अपोज होगा, तो या जो पोलरिटी अपन सॉल्व कर रहे हैं ये माइनस केवल उसको शो कर रहा है कि ये जो मोशन हो रही है उसका क्या करेगा, ये ईएमएफ इंड्यूस क्या करेगा अपोज करेगा। मैग्नीट्यूड कितना रहेगा इसका 25 वोल्ट, 25 वोल्ट। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसका 22 का आंसर हो जाएगा हमारा 225 वोल्ट। बात समझ में आ रही है? जे वाले का डॉट प्रोडक्ट, पहले अपने को यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट सॉल्व करना पड़ेगा, बाद में इस अपने को डॉट प्रोडक्ट सॉल्व करना है। इसको अपन वैसे डिटर्मिनेंट से भी सॉल्व कर सकते हैं, बट ये एक सिंपल मल्टीप्लिकेशन था तो इसको अपन ने सीधा ही सॉल्व कर लिया। डन। 23, 23 क्या बोल रहा है? A transformer is used to light 140 watt and 24 volt lamp from 240 volt AC mains. ठीक है। The current in the main cable or mains cable is 7 ampere. Mm, the efficiency of the transformer is okay. 240 volt के एसी मेन से एक चालीस, एक सौ चालीस वॉट और 24 वोल्ट का एक बल्ब चलाना है।
के लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। मुख्य तार या मेंस में धारा जो दे रखी है वो आपको कितनी दे रखी है, 7 एम्पियर दे रखी है, तो ट्रांसफार्मर की दक्षता क्या होगी। ठीक है, तो efficiency of transformer that is what, P out upon क्या रहेगा अपने पास, पी इन इंटू रहता है ये कितना, 100। पी आउट पावर आउटपुट, कितना आउटपुट पावर चाहिए अपने को, चलाना क्या है, बल्ब चलाना है जिसकी पावर कितनी है 140। P in input power, input power जो है वो मेंस में कितनी पावर है, मेंस में, मेंस का वोल्टेज दे रखा है कितना तुमको 240, मेंस की करंट दे रखी है तुमको कितनी 7। पावर क्या होती है, पी इन की बात करें तो पावर is V into क्या हो जाएगा आई, वी की वैल्यू कितनी है 240 और आई की वैल्यू कितनी है 7, तो ये बन जाएगा मेरे पास 240 इंटू कितना हो जाएगा 7 इंटू ये हो जाएगा मेरे पास कितना 100। ठीक है, तो this will be basically 14 into ten raised power कितना हो जाएगा 3 अपॉन कितना हो जाएगा 240 इंटू क्या हो जाएगा 7। ठीक है, तो 7 से ये दो बार गया, 2 से 240 ये हो गया 120, तो मैं इसको लिख सकता हूँ ये बन जाएगा मेरे पास कितना, एक तो गया ऊपर बचा टेन रेस्ट पावर टू, सौ बटा कितना हो जाएगा 12, जिसको मैं लिख सकता हूँ सॉरी सौ बटा, हाँ सौ बटा बारह, सौ बटा बारह जो हो जाएगा मेरे पास कितना, this will be पचास बटा कितना लिख सकता हूँ छह, पच्चीस बटा कितना हो जाएगा तीन, आठ तरी चौबीस, तो this will be eight point कितना हो जाएगा three three percentage, eight point three three. तो 23 का आंसर हो जाएगा हमारा 4, that is 8.33%। एक सिंपल क्वेश्चन ट्रांसफार्मर के लिए बेसिक सी बात है। Efficiency of transformer is P out upon P in into कितना रहेगा 100। 23, 24, 24। In an LR circuit, uh, the energy stored in inductor coil is 10 joule and the rate of heat generation is 10 watt at a charge flow rate of 1 coulomb per second. At a charge flow rate of 1 coulomb per second. Charge flow rate of 1 coulomb per second का मतलब ये दे रखा है तुम लोग को current, rate of flow of charge is current and that is 1 coulomb per second का मतलब हो गया तुम्हारे पास कितना है ये ampere. Time constant of the circuit, एक आरएल सर्किट का टाइम कांस्टेंट जो होता है, time constant that is L upon R. ठीक है, तो अपने को एल और आर की वैल्यू पता करनी है। अब अपने को बोल रखा है कि इंडक्टर में जो एनर्जी जा रही है, that energy stored in inductor that is, हम जानते हैं कितना होता है हाफ एल आई स्क्वायर, और इसकी वैल्यू तुमको दे रखी है 10, तो वन बाई टू एल की वैल्यू पता करते हैं, आई की वैल्यू कितनी होगी तुम्हारे पास एक का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 10, तो एल की वैल्यू हो गई तुम्हारे पास कितना 20, एक स्क्वायर एक, ये हो गया 20, तो एल की वैल्यू हो गई 20 हेनरी। अब आगे the rate of heat generation 10 वॉट, या ये अपने को क्या दे रखा है, हीट। हीट कहां पर कंज्यूम होगी इस सर्किट में, हीट जनरेशन कहां पर होगा, रेजिस्टेंस पर। और रेजिस्टेंस पर पावर कंजप्शन क्या होता है हमारे पास, P is equals to V into I या I square R। तो अपने पास यहां पर power consumption in resistance that is I square R ये दे रखा है, ठीक है। इसमें एनर्जी, मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर हुई और इधर इसमें क्या होगा, पावर कंजप्शन होगा, और पावर कंजप्शन 10 वॉट दे रखा है। ये कितना है 10, आई की वैल्यू 1 का स्क्वायर ये हो गया R, that is equal to कितना हो गया तुम्हारा 10, तो आर कितना हो गया हमारे पास 10। तो टाइम कांस्टेंट की अगर अपन बात करें, एल की वैल्यू 20 बट are की वैल्यू कितनी हो गई 10, तो एक बढ़िया सा रिजल्ट हमारे पास आ गया, एक बढ़िया question, that is time constant of the circuit will be 2 second. Hmm, 24 का आंसर नंबर हो जाएगा 1, time constant of the circuit 2 second. Next, किसी बंद परिपथ का प्रतिरोध 10 ओम है, ठीक है, इससे संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स इस समीकरण के द्वारा दिया जाता है, T बराबर 0.25 पर कुंडली में प्रेरित धारा का मान होगा। The flux in a circuit of resistance इतना is given by this equation, तो the induced current flowing is at this time will be, तो ये फ्लक्स दे रखा है। ईएमएफ की बात करते हैं तो EMF that is d phi upon D T, तो कितना हो जाएगा तुम्हारे पास 12t माइनस कितना हो जाएगा 5, दिस इज ई, ठीक है। तो इधर अगर मैं यहां पर बात करना चाहूं, पहले अपन क्या कर लेते हैं, t is to इतने पर ईएमएफ की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। Then EMF at this time 12 into कितना हो जाएगा ये मेरे पास 0.25 माइनस कितना हो जाएगा 5, या अगर मैं बात करूं 0.25 को मैं लिख सकता हूं 1/4, तो ये हो जाएगा 12/4, 3 माइनस कितना हो जाएगा 5, या ईएमएफ जो रहेगा that is minus two volt, ठीक है। ईएमएफ के मैग्नीट्यूड की बात करूं तो ये कितना हो गया है 2 वोल्ट, और अब करंट चाहिए अपने को तो I will be equal to E upon तुम्हारा क्या हो जाएगा R, this is 2 upon R की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास 10, तो I that will be equal to 0.2 अपना क्या हो जाएगा एम्पियर, 0.2 एम्पियर, ठीक है। अगर जनरल एक्सप्रेशन ऑफ तुमको I चाहिए तो I का जनरल एक्सप्रेशन हो जाएगा I will be equal to 12t minus five upon क्या हो जाएगा अपने पास R that is 10, ठीक है। और t की वैल्यू 1/4 है तो 3 यही रिजल्ट बनेगा, and this will be the 0.2 ampere current flowing in the circuit. तो एक सिंपल क्वेश्चन है, एक बढ़िया क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 26 पर। 25 का आंसर नंबर रहेगा अपना 4। 26, Three inductances are, uh, connected as shown in figure. Assuming there is no coupling, the resultant inductance will be. तीन प्रेरक कुंडलियां चित्रानुसार जुड़ी हैं, इनमें कोई युग्मन नहीं है तो परिणामी प्रेरकत्व होगा। परिणामी प्रेरकत्व ये हो गया अपने पास कौन है, पैरेलल कॉम्बिनेशन, इंडक्टेंसेस, इंडक्टेंसेस हमेशा रेजिस्टेंस वाला रूल फॉलो करती है, ठीक है। इंडक्टर जो होते हैं, जब तक कि अपने पास म्यूचुअल इंडक्टेंस नहीं है तो रेजिस्टेंस वाला रूल लगाएँगे। 0.5 और 0.5 पैरेलल में, तो पैरेलल में इनका रिजल्टेंट कितना बनेगा, 0.5 इंटू 0.5 अपॉन 0.5 प्लस क्या हो जाएगा 0.5, तो इसका रिजल्टेंट बनेगा 0.25। अब ये सिस्टम और ये सिस्टम, ये इंडक्टर और इनका कॉम्बिनेशन जो रहेगा वो सीरीज में रहेगा, ये 0.25 हो गया। 0.75 और 0.25 क्या हो गया सीरीज में, तो R1 प्लस R2 या L1 प्लस L2, तो 0.75 प्लस कितना हो जाएगा तुम्हारा 0.25, तो ये बन जाएगा अपने पास कितना 1 हेनरी। तो इनका जो इक्विवेलेंट बनेगा दैट विल बी 1 हेनरी। 26वें का आंसर रहेगा 4। Then this will be 1 henry. चलते हैं हम लोग 27 पर। 27, a metallic frame moves with constant velocity v, ठीक है, ये मेटेलिक फ्रेम है, ये कांस्टेंट वेलोसिटी v से चल रहा है, near a infinitely length current carrying wire, ठीक है। At any instance induced EMF in sides AD and BC are 5 volt and 2 volt respectively. ये रहा AD साइड और ये रहा अपने पास कौन, BC साइड। वैसे इन दोनों में तो कोई प्रोड्यूस नहीं होगा क्योंकि लेंथ और वेलोसिटी एक ही डायरेक्शन में है, तो EMF induced will be zero. Uh, if resistance of frame is 6 ohm then the magnitude and the direction of induced current in it will be. चलो एक बढ़िया सा क्वेश्चन है। तो एक, एक तो AB ये वाला वायर और ये वाला वायर जो है इनमें EMF induced जीरो रहेगा। उसकी रीजन ये है कि इनका लेंथ वेक्टर और वेलोसिटी वेक्टर दोनों सेम डायरेक्शन में है, ठीक है। तो इफेक्टिवली इसमें EMF induced कितना हो जाएगा, जीरो। अपने को AD में EMF induced बोल रखा है, तो AD में जो भी EMF induced है, मैग्नेटिक फील्ड अगर अपन बात करें तो ये जा रही है तुम्हारे पास कौन, करंट, ठीक है। तो करंट की वजह से अगर अपन देखें करंट इधर की तरफ, राइट हैंड रूल अप्लाई करते हैं, राइट हैंड रूल, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या रहेगी, दैट विल बी इनवर्ड। तो इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड जो बन रहा है दैट इज इनवर्ड, ठीक है। अब आगे ये वायर ऐसे है और इधर की तरफ हमारे पास इसकी वेलोसिटी इधर की तरफ है, तो अब अप्लाई करते हैं अपन वी क्रॉस बी। तो वी क्रॉस बी अगर अप्लाई करूँगा तो इसमें जो EMF induce होगा उसकी पॉजिटिव पोलरिटी इधर और नेगेटिव पोलरिटी क्या रहेगी, इधर की तरफ रहेगी। वापस से इसके लिए भी सारा मामला ऐसे ही, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, वेलोसिटी इसकी इधर की तरफ, वी क्रॉस बी अप्लाई करेंगे तो इस पर भी पॉजिटिव टर्मिनल किधर होगा, इधर, और नेगेटिव टर्मिनल इधर की तरफ। इसमें जो वैल्यू बोल रखी है दैट इज 5 वोल्ट, यानी कि इसका कौन है, 5 वोल्ट है, और आपको ये मामला पहले से कैलकुलेट करके दिया हुआ है कि इसमें कितना वोल्टेज है, 2 वोल्ट है, ठीक है। पहले से मामला सब तैयार है, आपको केवल डायरेक्शंस पता करनी है। तो बेसिकली अब ये जो 5 वोल्ट है उसकी पोलरिटी, पॉजिटिव पोलरिटी इधर हो जाएगी, this is 5 volt, positive polarity इधर, नेगेटिव इधर। अब इस डायग्राम इधर वाले को यूज करते हैं, और ये 2 वोल्ट जो है इसकी पॉजिटिव इधर और नेगेटिव इधर, this is plus and this is minus, this is 2 volt.
तो अपने पास नेट, इसकी वजह से करंट किधर फ्लो होगी, इधर की तरफ, इसकी वजह से करंट किधर फ्लो होगी, इधर की तरफ। अगर अपन ई नेट की बात करते हैं तो वो हो जाएगा पांच माइनस दो बराबर कितना हो जाएगा, तीन वोल्ट। ठीक है, करंट डोमिनेटिंग कौन है, पांच वोल्ट डोमिनेटिंग है, तो करंट जो फ्लो होगी वो पांच वोल्ट की डायरेक्शन, पांच वोल्ट की वजह से फ्लो होगी मेन करंट। ठीक है, करंट की value that is E net upon क्या हो जाएगा अपना आर नेट। ठीक है, ये कितना अपने पास तीन और आर की वैल्यू आर बाई इधर गिरा छह, तो this is one by two या जीरो पॉइंट फाइव। तो करंट तो रहनी है तुम्हारे पास कौन, जीरो पॉइंट फाइव, और डोमिनेटिंग कौन रहेगा फाइव वोल्ट, तो करंट जो फ्लो होगी वो इस तरह से फ्लो होगी, तो this will be in clockwise direction, point five ampere and this will be clockwise, ये इधर की तरफ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो होगी। तो result zero point five ampere clockwise direction, twenty seven का आंसर नंबर हो जाएगा four, zero point five ampere in clockwise direction. एकदम इंटरेस्टिंग मुद्दा, सारी वैल्यूज कैलकुलेट है, बस आपको डायरेक्शंस का पता करना है और बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का कॉन्सेप्ट अपने को यूज करना है। ठीक है, clockwise current पांच volt dominating clockwise. Question number twenty eight, question number twenty eight, a uniform magnetic field B exists in a cylindrical region of radius ten centimeter as shown in as shown in figure. ठीक है, तो यहां पर ये सिलेंड्रिकल मामला है जिसमें अपने पास क्या है, दस एम्पियर का है ये, सॉरी दस सेंटीमीटर की रेडियस है इसकी, that R is what ten centimetre. ठीक है, और shown in figure a uniform wire of length eighty centimetre and its resistance is four ohm is bent into a square frame and is placed with one side along the diameter of the cylindrical region. तो अच्छा, ये अपन ने ऐसे रख रखा है, तो ये कितना हो जाएगा, ये अस्सी सेंटीमीटर का वायर है, तो ये बीस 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 सारे बीस हो जाएंगे, और ये दस सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर मिला के ये हो गया बीस। ठीक है, okay, if the magnetic field increases at the rate of this much, magnetic field increase हो रहा है, then find the current induced in the frame. तो इस फ्रेम में अपने को करंट इंड्यूस पता करना है। डन, तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो इस फ्रेम में से फ्लक्स कितने एरिया में चेंज हो रहा है, इस फ्रेम में से फ्लक्स जो चेंज हो रहा है वो केवल इतने से एरिया में चेंज हो रहा है। ठीक है, तो this will be the effective area through which magnetic flux is passing. ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारी पाई, इसकी रेडियस कितनी है अपने पास आर, जिसकी वैल्यू इसने दे रखी है टेन सेंटीमीटर, ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा अपना टू। ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड जो चेंज हो रहा है उसकी रेट अपने को दे रखी है। तो ई की अगर अपन बात करें तो ई क्या होता है, that is A dB upon क्या हो जाएगा dt, जिसमें ए की वैल्यू कितना हो जाएगा pi small R square upon क्या हो जाएगा two into dB upon dt की वैल्यू आपको दे रखी है, this is zero point zero one zero, zero point zero one zero. ठीक है, बाकी अब अपन इनकी वैल्यूज पुट करते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, ये बन जाएगा अपने पास ऐसा, और अच्छा, अपने को करंट कैलकुलेट करनी है, करंट कैलकुलेट करना है तो फाइंड द करंट, तो इसमें रेजिस्टेंस को भी डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसमें रेजिस्टेंस भी डिवाइड करते हैं, तो अगर मैं आई की बात करूं तो आई की बात करूं तो इस ई में मेरे को आर को भी डिवाइड करना पड़ेगा, आर इज व्हाट 4 ओम। तो ये बन जाएगा आपकी सिचुएशन। तो कितना बन जाएगा, इसको मैं इधर सॉल्व कर देता हूं, इसको इधर लेके आ जाते हैं। कितना है 3.14 इंटू आर कितना है 10 सेंटीमीटर है, 10 सेंटीमीटर का मतलब 0.1 मीटर, ठीक है। तो 0.1 इंटू कितना हो जाएगा 0.1, ठीक है, अपॉन 4 इंटू 2 ये हो जाएगा 8 इंटू ये हो जाएगा मेरे पास कितना 0.01, ठीक है, ये बन जाएगी सिचुएशन। तब अपन इसको देखें 1 2 3 4, तो नीचे हो जाएगा टेन रेज़ पावर फोर, तो अपने पास इफेक्टिव सिचुएशन जो हो जाएगी that is 3.14 upon 8 into बन जाएगा मेरे पास कितना, this will be ten raise to power minus four, ठीक है। इसको जब सॉल्व करेंगे तो 3.14 अपॉन 8, वैसे तो सीधा दिख ही रहा है 8 6 और 18 तो नहीं बनने हैं, इसको अगर अपन डिवाइड करेंगे तो इसकी वैल्यू बनेगी दैट इज नियरली, अगर अपन यहाँ पर बात करें तो 3/8 है ये, तो 3/8 का मतलब अगर अपन इसको कैंसिल करें छह, छह से, तो सॉरी छह से क्या 3 से अगर अपन देखें तो this will be 2 point something in denominator, तो इसकी वैल्यू जो बननी है वो 0.39 into ten raise power minus four बनेगी, ठीक है, और उसकी वजह से इसका रिजल्ट बनेगा 3.9 into ten raise power minus five, three point nine into ten power minus five एक सिंपल डिवीजन है जो आपको परफॉर्म करना है, ठीक है, 3.9 into ten power minus five. तो 28 का आंसर नंबर रहेगा अपना कितना 1। डन। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 29 पर। 29, in the branch AB of the circuit, uh, shown in the figure, current I is equals to T plus 2 is flowing, where T is time in second. At T is equals to 0, the value of VA minus VB will be. Uh, चित्रानुसार परिपथ की शाखा AB में I जो है वो T plus 2 एम्पियर के अकॉर्डिंग परिवर्तित हो रही है, जहां T सेकंड में है, तो T बराबर 0 पर VA minus VB का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले इधर अगर अपन बात करें तो अपने को जो रिक्वायरमेंट रहेगी T बराबर 0, T बराबर 0 पर अगर मैं सर्किट में करंट की वैल्यू बात करूं तो करंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारे पास, T is equals to 0 तो कितना हो जाएगा 2 एम्पियर। पॉइंट नंबर 1। इस करंट के लिए मैं अगर di upon D T की बात करूं तो di upon D T, इसका डिफरेंशिएशन दैट इज T का डिफरेंशिएशन 1 और 2 का डिफरेंशिएशन 0, तो di upon D T की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1। चलें, करंट इधर से फ्लो हो रही है और यहां पर देखें तो करंट यूं है तो इसमें पॉजिटिव पोलरिटी, इधर नेगेटिव पोलरिटी।
और टाइम के साथ इसका di upon dt is positive, कहने का मतलब जो इस इंडक्टर में ईएमएफ इंड्यूस रहेगा, अगर अपन टाइम इंक्रीज हो रहा है, एक दो तीन चार टाइम अगर इंक्रीज कर रहे हैं तो करंट क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। करंट अगर इंक्रीज हो रही है तो इंडक्टर में जो पोलरिटी डेवलप होगी वो बाहर वाली इंक्रीज होने वाली करंट को क्या करेगा, अपोज करेगा। तो इसमें जो पोलरिटी रहेगी वो प्लस इधर रहेगा और माइनस इधर रहेगा। इसका रीजन क्योंकि इंडक्टर में करंट इंक्रीज हो रही है तो ये जो इंक्रीज होने वाली करंट है इंडक्टर इसका क्या करेगा, अपोज करेगा। तो ऐसा वोल्टेज प्रोड्यूस करेगा कि भाई तू मत फ्लो हो, ठीक है। तो this is the situation. अब अपने को चलना है इधर से इधर, केवीएल अप्लाई करेंगे, that VA minus VB will be equals to, इधर रेजिस्टेंस के लिए I into क्या रहेगा R, inductor के लिए ये इधर भी प्लस में एंटर कर रहे हैं तो प्लस ये क्या होगा L D I upon D T, minus इसलिए नहीं यूज कर रहा हूं क्योंकि मैंने पोलरिटी पहले ही यहां पर बता दी है, तो L D I upon D T. अब मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, आगे इधर इसकी नेगेटिव पोलरिटी ये है और पॉजिटिव पोलरिटी ये है, तो अपन एंटर किसमें कर रहे हैं, नेगेटिव में, तो this will be minus ten, ठीक है। This will be V A minus कौन हो गया तुम्हारा वी बी, इधर से इधर चल रहे हैं, आप ये ध्यान रखें, हम केवीएल अप्लाई कर रहे हैं, this is positive, plus में एंटर किया तो प्लस I R, plus में एंटर किया तो plus L D I upon D T, और इधर माइनस में एंटर किया तो minus ten. I into R, I की वैल्यू दो, आर की वैल्यू तीन, प्लस एल की वैल्यू एक, D I upon D T की वैल्यू एक, माइनस कितना हो गया दस, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना छह, प्लस ये कितना हो गया एक, माइनस कितना हो जाएगा दस, छह और एक सात माइनस दस कितना आ जाएगा माइनस तीन वोल्ट। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसका आंसर बनेगा minus three volt. Important question, तीन वोल्ट और माइनस तीन वोल्ट दोनों दे रखे हैं, केवीएल और इंडक्टर अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। Result will be minus three volt. Twenty nine का two. A resistance R, inductance L and the capacitance C are connected in series with oscillator of frequency F. If the resonant frequency is FR, then current will lag the voltage. Current will lag the voltage का मतलब ये है कि voltage will, will lead, lead the current. बात ये हो रही है, ठीक है। वोल्टेज आगे जाना चाहिए, ठीक है। और उस टाइम पर सिचुएशन क्या रहेगी, वोल्टेज कब आगे रहता है, हम लोग अगर एक आरएलसी सर्किट की बात करें तो ये रहा मेरे पास कौन वीआर, ये रही अपने पास कौन करंट, ठीक है। ये रहा मेरे पास कौन वीएल और ये मेरे पास कौन रहेगा वीसी, ठीक है। अपन चाहते हैं कि वोल्टेज आगे रहे, वोल्टेज will lead, तो वोल्टेज के लिए अपने पास इधर वीएल क्या रहना चाहिए, डोमिनेट करना चाहिए, वीएल डोमिनेट करना चाहिए, तब जाके आपके पास क्या बनेगा, रिजल्टेंट ऐसा बनेगा, that is this is VL minus क्या हो जाएगा वीसी, और इधर कौन हो जाएगा तुम्हारा वीआर, इधर रही तुम्हारे पास करंट, और ये सिचुएशन रही अपने पास नेट वोल्टेज की, तो ये voltage will lead the current, और इसको ये बोल सकते हैं current will lag the voltage, तो वोल्टेज से करंट तो पीछे या वोल्टेज करंट से आगे।
और इसके लिए इंडक्टर क्या होना चाहिए, डोमिनेट करना चाहिए। इंडक्टर डोमिनेट करने के लिए ये वीएल क्या होता है, आई इंटू एक्सएल। ये क्या होता है, आई इंटू क्या रहेगा, एक्ससी। तो XL should be greater than क्या हो जाएगा, एक्ससी। ठीक है, तो एक्सएल की वैल्यू जो होनी चाहिए वो एक्ससी से क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, तब जाके आपके पास ऐसी कंडीशन बनेगी। वोल्टेज वीएल लीड करेगा, जिसकी वजह से आपके पास क्या हो जाएगा, वोल्टेज आगे हो जाएगा। अब बात की जा रही है कि अब अपने पास फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग अपने को देखना है कि फ्रीक्वेंसी, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर क्या होता है। रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर अपन जानते हैं कि एक्सएल और एक्ससी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ठीक है, एक्सएल की वैल्यू क्या होती है, टू पाई एफ एल, और एक्ससी की वैल्यू क्या होती है, टू पाई एफ सी। ठीक है, और मैं चाहता हूं कि एक्सएल की वैल्यू क्या हो, ज्यादा हो। इस जगह पर ये फ्रीक्वेंसी पर दोनों टर्म्स क्या है, बराबर है। अब मैं अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करता हूं तो ये फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो एक्सएल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और ये फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो एक्ससी की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। यानी कि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से अगर आप फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर रहे हो तो एक्सएल की वैल्यू इंक्रीज होगी और एक्ससी की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। सर्किट का बिहेवियर क्या होता जाएगा, इंडक्टिव होता जाएगा। सर्किट का बिहेवियर इंडक्टिव जब होगा तब आपके पास नेट वोल्टेज जो रहेगा वो करंट से क्या करेगा, लीड करेगा, या करंट जो है वो वोल्टेज से क्या करेगी, लैग करेगी। सारी लाइंस एक ही साथ। तो द पॉइंट is, अपने पास अभी अपने को चाहिए that voltage should lead, then the F should be greater than resonant frequency, क्योंकि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से ज्यादा फ्रीक्वेंसी पर एक्सएल की वैल्यू एक्ससी से क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। यहाँ पर एक्सएल तुम्हारा क्या है, टू पाई एफ एल, और एक्ससी क्या है तुम्हारे पास, that is one upon two pi अपना कौन है, एफ सी। तो यहाँ पर एफ बढ़ाएँगे तो एक्सएल बढ़ेगा, इधर एफ बढ़ाएँगे तो एक्ससी क्या होगा, कम होगा। डन। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर नंबर रहेगा four, that is F is greater than F R. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन ये बोल रहा है, as shown in figure, a metal rod makes contact and complete the circuit. The circuit is perpendicular to the magnetic field with B is equals to this. ठीक है, if the resistance is three ohm, resistance इस सर्किट का अपने को कितना दे रखा है, that is three ohm. Force needed to move the rod as indicated with the constant, constant speed of two meter per second is. ठीक है, तो अपने पास यहाँ पर ये रॉड मूव कर रही है और इस रॉड की मोशन की वजह से हमारे पास इस रॉड में ईएमएफ इंड्यूस होगा, जिसका पॉजिटिव टर्मिनल रहेगा ऊपर की तरफ, नेगेटिव टर्मिनल इधर की तरफ। EMF induced that is equals to what, B V L. ठीक है, अगर अपन यहाँ पर करंट की बात करें तो current that is B V L upon क्या हो जाएगा तुम्हारा, आर। ठीक है, अब ये करंट, ये पॉजिटिव टर्मिनल है तो करंट ऐसे फ्लो होगी, करंट यूँ फ्लो होगी, करंट ऐसे, और इस रॉड में करंट जो फ्लो होगी वो ऐसे फ्लो होगी।
ऐसे करंट फ्लो होने की वजह से आई क्रॉस बी इस पर पीछे की तरफ फोर्स लगेगा, that is F, that is B I L. तो अपने को इसको कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करना है तो अपने को इधर की तरफ फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा and that force will be equal to B I L F, that is B. I की वैल्यू कितनी है, बी वी एल अपॉन क्या रहेगा अपने पास आर इंटू कितना हो जाएगा एल। तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर वी, ये हो जाएगा एल स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा अपना आर। ठीक है, तो force that is needed B square, B कितना है तुम्हारे पास point one five, point one five का क्या हो जाएगा स्क्वायर। We की वैल्यू कितने से चलाना है, दो से। लेंथ कितना है अपने पास, that is fifty centimetre. इसका मतलब क्या हो गया पॉइंट फाइव का अपने पास क्या हो जाएगा square upon R that is three. ठीक है, तो ये हमारे पास सिचुएशन रहेगी। इसको जब सॉल्व करेंगे तो इसका रिजल्ट बनेगा point three five, three point seven five into ten square minus three. Solve कर सकते हैं इसको पंद्रह पॉइंट पांच। तो कैलकुलेशन अपने को सॉल्व करना है, फिजिक्स तो खत्म हो गई है, मैथ्स यहां से हो गई है शुरू। ठीक है, तो इसका रिजल्ट बनेगा हमारे पास one three point seven five into ten power minus three. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, question number thirty two. Uh, in a circuit, alternating current and direct current are supplied together. The expressions for the instant-, instantaneous current is given by this expression. Then RMS value of the current will be. बढ़िया क्वेश्चन। अपने पास डीसी और एसी दोनों साथ में फ्लो कर रही है और अपने पास उस करंट का एक्सप्रेशन है थ्री प्लस सिक्स साइन अपना हो गया ओमेगा टी। तो अपने को बताना है कि इसकी आरएमएस वैल्यू कितनी है। आरएमएस वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए रूट मीन स्क्वायर। तो ऐसा एक्सप्रेशन जब भी आ रहा है पहले आप क्या करेंगे, स्टेप नंबर वन टर्म का स्क्वायर करें। स्क्वायर का मतलब three plus six sine omega t का क्या करेंगे अपन स्क्वायर। थ्री का स्क्वायर ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये ओमेगा टी का क्या करना है अपने को होल स्क्वायर है, तो थ्री का स्क्वायर that is nine plus ये बन जाएगा मेरे पास six square that is thirty six sine square omega t plus two into three into ये बन जाएगा मेरे पास सिक्स साइन ओमेगा टी। ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर अपन ने एक्सटेंड किया। आरएमएस वैल्यू कैसे कैलकुलेट करनी है वो अपन देख रहे हैं, क्या है, क्या कैसे कैलकुलेट करते हैं। पहले टर्म, टर्म्स का अपन क्या करेंगे, रूट मीन स्क्वायर का मतलब पहले अपन क्या करेंगे स्क्वायर, अब अपन क्या करेंगे इन एक्सप्रेशंस का मीन लेंगे। तो अब जो सेकंड स्टेप आ रही है this is square, now we will talk about mean. Mean नौ का एवरेज, नौ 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 कांस्टेंट टर्म एवरेज कितना रहेगा नौ। ये बन रहा है मेरे पास कितना थर्टी सिक्स, साइन स्क्वायर का एवरेज वैल्यू होती है वन बाई टू, ठीक है, और ये वाली जो टर्म है साइन की एवरेज वैल्यू कितनी रहती है जीरो।
तो ये साइन की एवरेज वैल्यू जीरो, तो हमारे पास ये टर्म बन गई 36, 2 हमारे पास ये क्या बन जाएगा 18, और मीन लेने पर अपने पास 18 और 9 कितना बन जाएगा 27। तो हमारे पास वैल्यू कितनी बन रही है that is 27। तो ये हो गई मीन स्क्वायर वैल्यू। पर अपने को बात करनी है रूट मीन स्क्वायर, तो अपने को क्या करना पड़ेगा root, that will be equal to under root of अपने को क्या करना है 27, 9 इंटू 3, जिसमें से 9 को मैं बाहर ले लेता हूं कितना हो जाएगा ये थ्री रूट थ्री एम्पियर। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसमें अपने पास रिजल्ट रहेगा 32 का 4, that is three root three will be the RMS value of this current flowing in the circuit. बढ़िया क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 33 पर। 33, the instantaneous values of current and potential difference in an alternating circuit are given by I is equals to केवल मात्र sin omega t और E is equals to 100 cos omega t। ठीक है, आगे the RMS value of wattless current in the circuit is, बढ़िया क्वेश्चन। सर्किट में अभी आपके पास करंट ये फ्लो हो रही है और वोल्टेज ये दे रखा है, परिपथ की वाटहीन धारा या शक्तिहीन धारा का आरएमएस मान अपने को बताना है। तो हम लोग अगर बात करें अपने पास आई वॉटलेस जो होता है that is क्या होता है I R M S sine क्या रहता है फाई, ये वॉटलेस करंट रहता है, क्योंकि अपन जानते हैं कि पावर कंजप्शन क्या होता है that is V R M S I R M S into क्या होता है कॉस फाई। तो ये जो I R M S into cos phi है इसको अपन बोलते हैं working component of the current, जिसकी वजह से सर्किट में क्या हो रहा है पावर कंजप्शन हो रहा है फेजर डायग्राम्स में। ठीक है, फेजर में I R M S cos phi जो रहेगा that will be referred as working component of the current, जिसकी वजह से सर्किट में पावर कंजप्शन होता है। इसका दूसरा component that is I R M S sine phi, that is referred as wattless current. तो wattless current I R M S, I R M S की बात करें तो ये आई दे रखी है, I am की वैल्यू I am यहां पर देखेंगे तो इसका मल्टीप्लायर कितना है 1, तो I am की वैल्यू कितनी हो गई 1, तो I R M S कितना हो जाएगा I M by root two sine phi, sine और फाई इधर देखेंगे ये साइन में दे रखा है, कॉस में दे रखा है, इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना होगा 90 डिग्री। तो this will be 1 by root two into sine 90 की वैल्यू 1, this will be 1 by root two. एक बहुत बढ़िया question, the wattless current in the circuit will be I R M S sine phi, जिसका रिजल्ट रहेगा अपना 1 बाई रूट टू। 33 का आंसर नंबर हो जाएगा 2। ठीक है, तो डन 1 बाई रूट टू। अच्छा क्वेश्चन। 34 पर चलते हैं। 34 क्या बोल रहा है हम लोग को, 34 an an AC voltage source E is equals to 150 sin 100 T is used to run a device which offers resistance of 20 ohm and restricts the flow of current in one direction only. The RMS value of current in the circuit will be. एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। एक प्रत्यावर्ती विभव 150 साइन ओमेगा टी वाले एक स्रोत को एक उपकरण से जोड़ दिया जाता है जिसका प्रतिरोध 20 ओम है तथा इसमें धारा केवल एक ही दिशा में प्रवाहित होती है तो परिपथ की धारा का आरएमएस मान होगा। ठीक है, सबसे पहले तो करंट का एक्सप्रेशन कैलकुलेट कर लेते हैं। करंट जो बनने वाली है वो एक्सप्रेशन क्या बन रहा है यहाँ पर, 150 साइन अपने पास कितना है 100 टी, और उस सर्किट का रेजिस्टेंस कितना दे रखा है 20, तो ये हो गया अपने पास कितना 20 से अपन इसको डिवाइड कर देते हैं तो ये बन जाएगा 15 बटा I that is equal to कितना हो जाएगा, this is fifteen upon fifteen upon two seven point five, ये बन जाएगा मेरे पास कौन, साइन हंड्रेड टी। ये सोर्स की वजह से जाने वाली करंट है। सोर्स की वजह से किसी सर्किट में आपको बोल रखा है कि सोर्स की वजह से करंट जो है वो ऐसे जा रही है, ठीक है, ये अपने पास ये करंट जा रही है, ये सोर्स फ्लो करवाने की टेंडेंसी रखता है। बट आपको ये बोला हुआ है कि ये जो सर्किट है ये सर्किट केवल एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो करवाता है, बाई डायरेक्शनल नहीं है। कहने का मतलब ये जो करंट है ये कौन सी है आपके पास, इसमें पॉजिटिव साइकिल और नेगेटिव साइकिल दोनों रहेगा। बट इस सर्किट में जो करंट फ्लो होनी है उस करंट में आपके पास क्या सिचुएशन रहेगी, इस करंट में इसमें केवल एक डायरेक्शन में करंट फ्लो होगी, दूसरी डायरेक्शन वाली करंट फ्लो नहीं होगी। जैसे half wave rectifier, half wave rectifier में डायोड क्या करता है, जब डायोड ऑन होगा तभी करंट फ्लो होगी, जब डायोड रिवर्स बायस में होगा तब करंट फ्लो नहीं होगी। वैसे ये हाफ वेव रेक्टिफायर के ही लिए पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। और आपको यहाँ पर ये देखना है कि इस सर्किट में जो करंट फ्लो हो रही है that restrict the flow of current in one direction only, तो आपके पास इफेक्टिवली सर्किट में जो करंट फ्लो होनी है उसकी सिचुएशन या उसका डायग्राम जो हो जाएगा वो कैसा रहेगा, this will flow in only one direction, दूसरी डायरेक्शन में करंट फ्लो नहीं होनी है, ठीक है। और आपके पास करंट जो हो चुकी है वो ये हो चुकी है and this is your I M. क्या बात समझ में आ रही है, ठीक है। और टी बाई टू टाइम तक अपने पास क्या हो गई, करंट फ्लो हो रही है, और टी बाई बाकी टी बाई टू से जीरो तक अपने पास करंट क्या रहेगी, जीरो रहेगी। तो ये बेसिकली हाफ वेव रेक्टिफायर है, जो हिडन सर्किट है यहाँ पर वो हाफ वेव रेक्टिफायर है जो एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो करवा रहा है, ठीक है। हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए मैं अगर आपको ये पूछ लेता हूं कि what is the RMS value for the current flowing this current, तो हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए आरएमएस वैल्यू जो रहती है वो I am by two होती है। अगर आपको नहीं पता है तो अपने पास ये जो साइन वेव है इसकी आरएमएस वैल्यू कितनी है, that is I M by root two. ये जो है इसकी आरएमएस वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है उसकी आरएमएस वैल्यू की अगर अपने को बात करनी है then I RMS will be equals to, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, अंडर रूट, पहला फंक्शन जो चल रहा है उसकी आरएमएस वैल्यू कितनी है, I am by क्या है हमने पास रूट टू, क्योंकि ये साइन वेव है और साइन वेव का क्या रहता है I M by root two, उसका क्या है मेरे पास स्क्वायर। परंतु ये पर ये कितनी देर तक चल रहा है, that is for T by two. Rest of the T by two time है we have RMS value that is zero, ये हो गया rest of the T by two time.
और पूरा फंक्शन कितने टाइम के लिए चल रहा है, टी टाइम के लिए चल रहा है। ये जो फॉर्मूला मैंने यूज किया है ये फॉर्मूला है if you have a combination of two functions then what will be the RMS value. अगर आपके पास दो फंक्शंस का कॉम्बिनेशन है तो उनके इक्विवेलेंट, उनका इक्विवेलेंट जो कंबाइंड फंक्शन बन रहा है उसकी आरएमएस वैल्यू कैसे कैलकुलेट जा-, की जाती है। तो this is I R M S one square T one plus I R M S two into T two upon क्या रहेगा टोटल टाइम। इधर अगर अपन देखें इसको तो this is under root I M square upon two, ठीक है, ये तो हो गया जीरो, और ये हो जाएगा मेरे पास कितना, this is I M square upon क्या हो जाएगा टू इंटू ये हो जाएगा टी बाई टू अपॉन कितना हो जाएगा टी, ये टी से T cancel, this is I M square upon four, तो ये हो जाएगा I am by two. तो वैसे भी हाफ वेव रेक्टिफायर में जो आउटपुट हो रहा होता है उसका जो, उसकी जो आरएमएस वैल्यू होती है that is I M by two. It is not always I, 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 I M by root two. I M by root two केवल इस साइन वेव के लिए, ये जो साइन वेव अपन ने बना रखी है इसी के लिए हमारे पास ये RMS value I M by root two है। इस वेव के लिए आरएमएस वैल्यू जो रहेगी that will be I M by two, ठीक है। और इसकी वजह से हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, that is seven point five upon अपने पास क्या हो जाएगा टू, जिसकी वैल्यू हो जाएगी three point seven five, three point seven five. Thirty four का रिजल्ट जो रहेगा वो क्या रहेगा, थ्री रहेगा, थ्री पॉइंट सेवन फाइव। एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन थर्टी फोर। चलते हैं अपन थर्टी फाइव पर। थर्टी फाइव क्या बोल रहा है, Uh, in series AC circuit the current and voltage are given respectively as, current दे रखी है टेन साइन ओमेगा टी और वोल्टेज दे रखा है ten sine omega t plus pi by four. तो in which of the following element may be, uh, then which of the following elements may be present in the circuit. तो अपने पास करंट और वोल्टेज दे रखे हैं और हम लोग देख रहे हैं voltage leading, voltage leads current. Voltage leads current का मतलब ये है कि इंडक्टर डोमिनेट हो रहा है, ठीक है। ये फेज डिफरेंस अगर अपन देखें कैपेसिटर, ठीक है, पहला ऑप्शन जो है कैपेसिटर, कैपेसिटर में तो वोल्टेज कहां जाता है, नाइंटी डिग्री पीछे जाता है प्योर कैपेसिटर में, तो प्योर कैपेसिटर नहीं हो सकता है। बहुत कैपेसिटर एंड रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस में वोल्टेज ये, कैपेसिटर में ये, तो अपने पास वोल्टेज जो जाएगा नेट वोल्टेज वो कुछ पीछे रहेगा। Both L and R, R में इधर वोल्टेज, एल में वोल्टेज इधर, इनका नेट जो रहेगा वो इधर की तरफ रहेगा, ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है साहब। And R L and C, R L and C भी हो सकता है, जबकि इंडक्टर जो है वो कैपेसिटर पर क्या कर रहा हो, डोमिनेट कर रहा हो। इंडक्टर जब कैपेसिटर पर डोमिनेट कर रहा होगा तो आपके पास आर एल सी सर्किट का जो नेट बनेगा that is V L minus क्या हो जाएगा वी सी, और ये क्या हो जाएगा अपने पास we are, जिनका नेट जो बनेगा वो वोल्टेज जो रहेगा वो करंट से क्या चली जाएगा, आगे चला जाएगा। तो हमारे पास this combination is also possible और थर्टी फाइव का रिजल्ट बन जाएगा अपने पास कौन, B and D both, B and D, option number three, thirty five का थ्री, बी एंड डी। डन। चलते हैं अपन आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पर।
36. In the following figure, what is the final value of current? What is the final value of current in 10 ohm resistance when the plug, plug key is inserted? ठीक है, चित्र दिए गए परिपथ में 10 ओम प्रतिरोध में अंतिम धारा का मान ज्ञात करो जबकि कुंजी जो है वो बंद की जाती है। ठीक है, कुंजी बंद की जा रही है व्हेन की इज इंसर्टेड. इसको जब ऑन करेंगे तो सर्किट में करंट फ्लो होगी। इनिशियली इंडक्टर इसको क्या करेगा, अपोज करेगा। ठीक है, and after long time inductor क्या होता है, शॉर्ट सर्किट हो जाता है। इंडक्टर जब शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो स्टेडी स्टेट में करंट यहाँ पर देखेगी, इधर रेजिस्टेंस लगा हुआ है और इधर शॉर्ट सर्किट है, तो सारी की सारी करंट जो है वो इधर की तरफ फ्लो हो जाएगी और इसमें जाने वाली करंट कितनी हो जाएगी, दैट विल बी जीरो। ठीक है, तो इसने ये पूछा है final value of current in 10 ohm, तो फाइनल वैल्यू तो वो तब आएगी, या इसने बेसिकली स्टेडी स्टेट में करंट पूछा है, स्टेडी स्टेट में इंडक्टर शॉर्ट सर्किट, सारी करंट जो है वो इधर से फ्लो हो जाएगी और इसमें से करंट कितनी हो जाएगी, 10 ओम वाले में करंट कितनी हो जाएगी, 0। ठीक है, तो 36 का आंसर रहेगा 36 का 4। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 37। 37 बोल रहा है unit of reactance is, reactance XL या फिर हो सकता है हमारे पास एक्ससी, और इनकी यूनिट जो रहती है वो ओम तो रहती ही है। ठीक है, ये सही। एक्सएल जो रहता है वो क्या रहता है, ओमेगा इंटू एल, तो ये radian per second into henry, radian per second into henry. ये क्या रहता है हमारे पास, 1 upon omega C, 1 upon radian per second, तो सेकंड ऊपर, second upon radian into farad, second upon radian into farad, ये भी सही। तो unit of reactance all are correct. 37 का बन जाएगा अपने पास 4। चलते हैं अपन 38 पर। 38, in an oscillating, oscillating LC circuit the maximum charge on the capacitor is Q. Okay, maximum charge on the capacitor is Q. The charge on this capacitor when the energy stored is equally between electric and magnetic field is, ठीक है, तो एक सर्किट है अपने पास LC ऑसिलेटर, LC ऑसिलेटर पर कैपेसिटर पर इनिशियल चार्ज अपने पास कितना है, Q है, ये आपको बोला है। ठीक है, तो इसमें एनर्जी स्टोर्ड कितनी हो जाएगी, हाफ क्यू स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा C। ठीक है, अब थोड़ी देर बाद ये पूछा हुआ है कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी बराबर स्टोर हो तब इस कैपेसिटर पर चार्ज कितना होगा। तो कहने का मतलब लेट अस कंसिडर कि थोड़ी देर बाद कंडीशन ये है कि इस कैपेसिटर पर चार्ज क्या है, Q है, और उस टाइम पर इंडक्टर ये L और इसमें क्या है, करंट I फ्लो हो रही है। ठीक है, आपको ये बोला हुआ कि इन दोनों में एनर्जी क्या है, सेम स्टोर हो रखी है। ठीक है, बेसिकली अभी अपने को बोला जाए तो दिस एनर्जी कंजर्वेशन अप्लाई करते हैं, तो पहले इसमें स्टोर एनर्जी, इसका कुछ पोर्शन इस इंडक्टर में स्टोर होगा। ठीक है, अब जिसकी वजह से इस पर चार्ज कम हो चुका है, तो इसमें अब एनर्जी कितनी हो जाएगी, वन बाई टू, ये हो जाएगा मेरे पास स्मॉल क्यू स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा सी, प्लस इंडक्टर में stored energy that is one by two L I square, जबकि अभी करंट में करंट कितनी फ्लो हो रही है, आई फ्लो हो रही है।
ठीक है, तो बेसिकली ये जो इक्वेशन लिखी गई है, ये इक्वेशन जो है वो एक एलसी ऑसिलेटर की इक्वेशन है, जबकि एक कैपेसिटर पर टोटल चार्ज कैपिटल क्यू है और किसी इंटरमीडिएट स्टेट पर उसमें स्मॉल क्यू चार्ज स्टोर है। अब आपको ये बोला हुआ है कि कैपेसिटर और इंडक्टर में एनर्जी क्या स्टोर हो रखी है, सेम स्टोर हो रखी है, यानी कि इस एनर्जी की वैल्यू इसी एनर्जी के बराबर है। तो what I can do, that is one by two, this is Q square upon C, और ये हो जाएगा one by two Q square upon C, और this is also one by two Q square upon C. तो मैं इसको क्या कर देता हूं, दो से मल्टीप्लाई कर देता हूं, दो से दो कैंसिल, सी से सी कैंसिल, यहां पर हम लोग ऑब्टेन करेंगे Q square that is equal to Q square upon क्या हो जाएगा टू, या अभी कैपेसिटर पर जो स्टोर चार्ज रहेगा that will be equal to Q by कितना हो जाएगा तुम्हारा root two, Q by root two. Done. Question number four का आंसर हो जाएगा क्यू बाई रूट टू। एक बढ़िया क्वेश्चन, थर्टी एट का आंसर नंबर रहेगा हमारा Q by root two, that is four. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर। The value of L, C and R for a circuit are this, this and this. What is the quality factor of the circuit at resonance? एक परिपथ के लिए एल सी आर के मान क्रमशः एक हेनरी, नौ फेरेड तथा तीन ओम है। अनुनाद की स्थिति में परिपथ का विशेषता गुणांक क्या रहेगा? क्वालिटी फैक्टर फॉर्मूला क्या रहता है, one upon R under root क्या रहता है अपने पास, L upon C. Values put कर देते हैं। वन अपॉन are कितना है, तीन, अंडर रूट एल की वैल्यू वन हेनरी और सी की वैल्यू कितनी है, नाइन। तो ये हो जाएगा वन बाई नाइन का under root one by three, one by three into one by three that is one by nine, one by nine. Thirty nine का आंसर हो जाएगा हमारे पास quality factor that is one by nine, option number three. चलते बंद क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर। A series LCR AC circuit is connected with an AC voltage source of 90 volt. एक वोल्टेज सोर्स है जिसका 90 वोल्ट वोल्टेज है। An ammeter and a voltmeter are connected in the circuit to measure the current in the circuit and the voltage across capacitor plus inductor combination. If XL is equals to XC, that is equals to 4 ohm and R is equals to कितना है 45, then reading of ammeter and voltmeter, the reading of ammeter and voltmeter V R. ठीक है, तो अपने पास एक सर्किट है जिसमें क्या क्या बोल रखा है, एक 90 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स लगा हुआ है, ये वोल्टेज सोर्स है कितने का, 90 वोल्ट का। ठीक है, इसमें अपने पास कंपोनेंट जो है एक रेजिस्टेंस है, एक इंडक्टर है और एक कौन है, कैपेसिटर है। ठीक है, इसमें एलसी संयोजन पर परिणामी वोल्टता, एलसी संयोजन ये रहा, इस पर एक वोल्टेज लगा के रखा हुआ है। ठीक है, और धारा यहां पर मापने के लिए एक एमीटर अपन ने लगा के रखा हुआ है, ये रहा अपना रेजिस्टेंस। ठीक है, एक्सएल और एक्ससी बराबर दे रखे हैं। इससे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि सर्किट रेजोनेंस पर है और सर्किट में रेजोनेंस में जो करंट फ्लो होती है that I will be equal to V upon क्या रहेगा तुम्हारा आर। वी की वैल्यू 90, आर की वैल्यू कितनी है अपने पास 45, तो V upon are कितना, ये 90 अपॉन 45 कितना हो जाएगा 2 एम्पियर। तो सर्किट में अभी करंट जो फ्लो हो रही है that is 2 ampere. ठीक है, और एक्सएल और एक्ससी बराबर है, इसका मतलब रेजोनेंस, और रेजोनेंस पर कैपेसिटर वोल्टेज और इंडक्टर का जो वोल्टेज रहेगा वो दोनों क्या रहेंगे, बराबर और अपोजिट डायरेक्शन में रहेंगे। बराबर और अपोजिट डायरेक्शन में कहने का मतलब उनका नेट वोल्टेज जो रहेगा, this is V L and this is V C, I X L I X C दोनों क्या रहेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में, दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे और सर्किट केवल रेजिस्टिव बनेगा। तो यहां पर नेट वोल्टेज जो बनना है that will be equals to zero. तो करंट तो रहेगी अपने पास दो एम्पियर और वोल्टेज, नेट वोल्टेज जो रहेगा वो कितना रहेगा, जीरो वोल्ट रहेगा। नेट वोल्टेज is zero volt. तो फोर्टी का आंसर नंबर रहेगा मेरे पास वन। डन। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, एक बढ़िया क्वेश्चन, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Forty one, forty one, E is equals to 200 volt, R is equals to 20 ohm and L is equals to 2 Henry, capacitor is equals to 2 microfarad and frequency is variable, then the current at F is equals to 0 and F is equals to infinite will be। ठीक है, सर्किट में करंट क्या रहेगी जबकि आपके पास फ्रीक्वेंसी जीरो हो और फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट हो। जब फ्रीक्वेंसी जीरो होती है तो यहां पर मैं XC की बात करता हूं। XC क्या होता है तुम्हारे पास, दैट इज वन अपॉन क्या हो जाएगा two pi F C, F की वैल्यू जीरो तो XC क्या हो जाएगा इनफाइनाइट। XC infinite हो गया, ये ओपन सर्किट, कहने का मतलब सर्किट में करंट कितनी हो जाएगी जीरो। तो जब फ्रीक्वेंसी जीरो है तब कैपेसिटर ओपन सर्किट, उसी तरह से जब फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट है तो XL that is two pi F L, frequency infinite, कहने का मतलब XL की वैल्यू क्या हो जाएगी इनफाइनाइट, तो उस टाइम पर इंडक्टर ओपन सर्किट। ठीक है, तो सिचुएशन क्या हो जाएगी हमारे पास, in both the cases currents will be zero. अगर आपके पास सिचुएशन ये है तो जब फ्रीक्वेंसी जीरो रहेगी तो कैपेसिटर ओपन सर्किट और फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट रहेगी तो inductor open circuit, current in the circuit in both the cases will be zero. ठीक है, वैसे भी अपन जानते हैं कि अपन ये जो सिचुएशन होती है Z और F का ग्राफ देखते हैं तो Z और F का ग्राफ कैसा आता है, ऐसा आता है, this is minimum, this is minimum जिसकी वैल्यू कितनी रहेगी R, तो मैक्सिमम कितना रहेगा इनफाइनाइट, इधर फ्रीक्वेंसी इधर इनफाइनाइट या इधर इधर जो रहेगा इधर फ्रीक्वेंसी जीरो तो भी ये क्या होगा इनफाइनाइट। Then 41 का आंसर हो जाएगा 4। तो क्वेश्चन नंबर 42 ये बोल रहा है when an AC generator of 120 volt is connected in series with capacitor and a resistance of 30 ohm, the circuit carries a current of 1.5 ampere. The potential difference across the capacitor will be. आगे वाला मामला ये बोल रहा है कि एक संधारित्र और एक 30 ओम का प्रतिरोध श्रेणीक्रम में जुड़े हुए हैं, जब इनको 120 वोल्ट के प्रत्यावर्ती जनित्र से जोड़ते हैं तो प्रवाहित धारा का मान इतना होता है, संधारित्र के सिरों पर विभव का मान होगा। ठीक है, कुछ वैल्यूज दे रखी है जो बहुत दूर दूर है, यानी कि आपको कैलकुलेशन एक्यूरेट करने की जरूरत नहीं है। चलो, एक रेजिस्टेंस है, एक कैपेसिटर है और दोनों को अपन ने जोड़ रखा है, 120 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स है।
इस पर वी आर रहेगा, इस पर क्या रहेगा, वी सी रहेगा। और हम ये जानते हैं कि अभी सर्किट में अगर करंट मेरे पास आई है तो सिचुएशन क्या रहेगी, ये रहा वी आर, ये रही करंट, और कैपेसिटर का वोल्टेज जो जाएगा वी सी वो 90 डिग्री फेज शिफ्ट पे पीछे जाएगा। ये रहेगा आपका रिजल्टेंट वोल्टेज जो रहेगा अपना वी। तो V will be equals to या V square will be equals to क्या हो जाएगा, वी आर स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा, वी सी स्क्वायर, ठीक है। या V will be equals to under root of, phasor diagram के अकॉर्डिंग सॉल्व कर रहे हैं तो ये वी आर, ये वी सी, रिजल्टेंट ये, this will be, uh, V will be equals to under root of V R square plus V C square. तो यहां से वी सी स्क्वायर की वैल्यू अगर अपन बात करें तो V C square that is equals to V square minus कितना हो जाएगा, वी आर स्क्वायर, ठीक है। वी स्क्वायर, वी की वैल्यू ये है तुम्हारा 120 का square minus V R, I into R, I किधर गया तुम्हारा, ये रहा, आर किधर रहा, ये रहा, 30 इंटू कितना हो जाएगा मेरे पास, ये कितना, 30 इंटू 1.5 जो बन जाएगा मेरे पास पंद्रह तीन पैंतालीस, 15 इंटू थ्री that is 45 का क्या हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है। तो वी सी की अगर अपन बात करें तो V C will be equal to under root of ये बन जाएगा बारह एक चार चार जीरो जीरो माइनस फोर्टी फाइव का स्क्वायर। इतना करने की अपने को जरूरत नहीं पड़ेगी। उसका रीजन ये है कि अब अपने को पता है कि 120 का स्क्वायर माइनस 45 का स्क्वायर 1.1 वोल्ट तो नहीं आना है, ये जीरो भी नहीं आना है, और 120 से कम ही होना है, ये 220 भी नहीं आना है, ठीक है। The point is, even I can write it इस इक्वेशन को कंप्लीट करने के लिए 45 इंटू पैंतालीस, but there is no need of doing this, ठीक है, क्योंकि आपके ऑप्शंस बहुत दूर दूर हैं और आपको सीधा सीधा देखना है कि इसकी वैल्यूज क्या एडजस्ट होगी। अब 120 के स्क्वायर में से 45 का स्क्वायर कम करेंगे तो 111 के आसपास रिजल्ट अपना बनेगा, तो 42 का जो आंसर रह जाएगा that will be 2, ठीक है। ये मुद्दा ये है कि आपको ऑप्शंस का ध्यान रखना पड़ेगा, अदरवाइज वो कैलकुलेशन आपको पूरी करनी पड़ेगी, रिजल्ट वही आना है, ठीक है। डन। 42 के बाद चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 43 पर। A magnetic field B, that is 2t plus 4t square, is applied perpendicular to the plane of circular wire of radius r and resistance capital R. If all the units are in SI, the electric charge that is flowing through the circular wire during time t is equals to 0 second to t is equals to 2 seconds. ठीक है, तो अगर अपन यहाँ पर बात करें t is equals to 0 second पर, t is equals to 0 second पर अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड की बात करूं तो magnetic field B will be equals to 0, ठीक है। तो उस कारण उस जगह पर फाई जीरो या t is equals to 0 पर फ्लक्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है।
प्रवाहित वैद्युत आवेश की बात की जाती है और चार्ज जो फ्लो होता है वो क्या रहता है, the charge flowing through the circuit. इसकी एक्सप्रेशन अगर अपन सॉल्व करते हैं तो ये कितना बनता है, डेल्टा फाई अपॉन कितना बनता है, आर। क्यों? क्योंकि अगर अपन यहां पर बात करें तो हमारे पास क्या रहेगा, ई क्या रहता है तुम्हारे पास, that is D phi upon क्या रहेगा, डी टी। आई की बात करेंगे तो I is E upon क्या हो जाएगा, आर, तो ये हो गया one upon R, that is I. और आई को मैं क्या लिख सकता हूं, that is D Q upon D T, तो डी टी से डी टी कैंसिल, तो डी क्यू की वैल्यू हो जाएगी तुम्हारे पास डी फाई अपॉन आर, तो delta, delta phi upon R. ठीक है, तो यहां से चार्ज फ्लोइंग अपने को देखना है, that is equal to, ये टर्म बनेगी मेरे पास डेल्टा फाई, डेल्टा फाई कहां से कहां तक, जीरो से लेके टू तक, यानी कि final flux phi two minus कितना हो जाएगा फाई जीरो अपॉन रेजिस्टेंस कितना है अपना आर। ठीक है, phi two, phi two area into कितना हो जाएगा हमारे पास B at two second minus initial flux कितना है तुम्हारे पास जीरो अपॉन रेजिस्टेंस। ठीक है, एरिया रेडियस कितनी दे रखी है तुमको, आर सर्कुलर कॉइल है, एरिया कितना हो जाएगा पाई इंटू क्या हो जाएगा स्मॉल are का square upon resistance is capital R. अब बात करते हैं magnetic field, T is equals to two second पर magnetic field two into two plus four into two का square, four into four sixteen plus four ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी। तो ये बन रहा है तुम्हारे पास बी की वैल्यू बन रही है बीस, तो ये बन जाएगा बीस पाई स्मॉल are का स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा कैपिटल आर, बीस पाई स्मॉल are का square upon capital R. Result will be forty three का कितना बनेगा मेरे पास टू, फोर्टी थ्री का two, twenty pi R square upon capital R. Then good. Forty four, forty four ये बोल रहा है the same current is flowing in two AC circuits, first contains only inductance and the second contains only capacitance. If the frequency of AC is increased for both, the current will. ओहो, चलो एक इंडक्टर है, एक इंडक्टिव सर्किट है जिसमें अपने पास ये सिचुएशन है। ठीक है, ये रहेगा तुम्हारा एक्सएल जिसकी वैल्यू रहेगी टू पाई एफ एल। ठीक है, एक है तुम्हारे पास कैपेसिटर, यहां पर ये करंट फ्लो हो रही है, इधर ये वो सोर्स है अपने पास, और इधर जो एक्सी रहेगा that is वन अपॉन ये क्या हो गया तुम्हारा two pi F C. Current, current की अगर अपन बात करें तो एक्सएल अगर बढ़ेगा तो करंट क्या होगी, कम होगी, अगर इधर एक्ससी बढ़ेगा तो करंट क्या होगी, कम होगी। अपने को ये बोला हुआ है that the frequency of AC is increased. अपन ने फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करी जिसकी वजह से एक्सएल इंक्रीज होगा तो ये करंट क्या होगी, कम होगी, तो इंडक्टर वाले सर्किट में करंट की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी।
इधर frequency of AC is increase तो XC की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। XC की वैल्यू जब डिक्रीज होगी तो उसकी वजह से करंट की वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज होगी। ठीक है, तो इंडक्टर वाले सर्किट में करंट क्या होगी, डिक्रीज, और कैपेसिटर वाले सर्किट में क्या होगी, करंट इंक्रीज। ठीक है, तो decrease in the first circuit, first circuit inductor वाला ही है and the second contains capacitor, increase in second. ठीक है, तो एक इंडक्टर और कैपेसिटर का कंपैरिजन है। 44 का आंसर नंबर हो जाएगा 4। डन। 45, 45 ये बोल रहा है that the magnetic flux linked with the coil where in Webers is given by phi, that is this, then the magnitude of uh, induced EMF at t is equals to 1 second will be. ठीक है, किसी कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में ये परिवर्तन दिया जाता है तो t बराबर एक सेकंड पर प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर अपन ईएमएफ की बात कर लेते हैं, that is d phi upon dt, differentiation कर देते हैं, कितना हो जाएगा d phi तुम्हारा अपॉन कौन हो गया dt, ये हो जाएगा मेरे पास सिक्स टी प्लस क्या चल गया तुम्हारा four, six T plus four. और ईएमएफ इंड्यूस की वैल्यू बतानी है अपने को कितने पर, t equals to one second पर, छह इंटू ये हो गया वन प्लस कितना हो जाएगा फोर, तो ये हो जाएगा छह और चार दस volt, ten volt, ten volt will be the answer of forty fifth question, ten volt. Done. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 46 पर। आर त्रिज्या की वृत्ताकार धात्विक प्लेट एक समान कोणीय वेग ओमेगा से इस प्रकार घूर्णन करती है कि इसका तल चुंबकीय क्षेत्र के अभिलंबवत है। इस प्लेट की रिम व केंद्र के बीच में जो उत्पन्न विद्युत वाहक बल होता है वो क्या होगा। A circular metal plate of radius r is rotating with uniform angular velocity with its plane perpendicular to the uniform magnetic field. Then the EMF developed between the center and the rim of the plate is. एक सर्कुलर प्लेट है या डिस्क है, ये इस तरह से परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड है और इसमें ये ऐसे रोटेट हो रही है ऐसे, it is its plane perpendicular. अब ये रिंग नहीं है, ये डिस्क है, और डिस्क जो होती है उसको हम लोग ऐसे बहुत सारी पैरेलल रॉड्स का कॉम्बिनेशन कंसिडर कर सकते हैं, ऐसी बहुत सारी पैरेलल रॉड्स, ठीक है, ऐसे बहुत सारी पैरेलल रॉड्स, ठीक है। और यहां पर जब डिस्क रोटेट होगी तो इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होगी, कट होगी। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कट होगी, उसकी वजह से हमारे पास इसमें क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा, ठीक है। और वो ईएमएफ इंड्यूस होने वाला जो होता है उसको हम लोग, उसका जो एक्सप्रेशन होता है हर रॉड में, एक रॉड में ईएमएफ कितना इंड्यूस होता है, that is one by two B omega omega L square. जब एक रॉड ऐसे रोटेशनल मोशन में होती है तो इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वो कितना होता है, one by two B omega L square, ठीक है। यहाँ पर रॉड की लेंथ जो रहेगी वो इस डिस्क की रेडियस के क्या रहेगी, बराबर रहेगी। तो ई की वैल्यू बोले तो that is one by two B omega, ये कितना हो जाएगा तुम्हारे पास आर स्क्वायर।
तो one by two B omega R square. अब इफेक्टिवली ये जो सारी रॉड्स हैं, ये सारी रॉड्स जो है वो एक दूसरे के क्या रहेगी, पैरेलल रहेगी, क्योंकि इनका स्टार्टिंग पॉइंट सेम और इनका एंडिंग पॉइंट क्या रहेगा, सेम। ठीक है, तो all rods, all EMFs are in parallel. इसको एक छोटा सा एलिमेंट कंसीडर कर सकते हैं, बट सारे एलिमेंट जो रहेंगे वो क्या रहेंगे, पैरेलल में रहेंगे। और पैरेलल में कभी भी बैटरी लगी होती है तो उनका जो रिजल्टेंट होता है वो क्या होता है, ई ही होता है। ठीक है, तो ये सर्किट जो है इफेक्टिवली ऐसा बन जाएगा, ये तुम्हारे पास एक बैटरी ई की, दूसरी बैटरी वापस ई की, एक एक रॉड जो बन रही है, और इनसे मिलके पूरी डिस्क बनेगी, और इनका इक्विवेलेंट जो बनेगा वो क्या बनेगा, ई ही बनेगा। ठीक है, तो एक इसके जो ये जो डिस्क रहेगी इसकी, इसके सेंटर और इसकी रिम के बीच में जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहेगा that will be one by two B omega R square. One by two pi नहीं, ओमेगा नहीं, पाई नहीं, one by two B omega B omega R square. Forty six का आंसर नंबर रहेगा फोर। चलते हैं अपन फोर्टी सेवन पर। फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन जो बन रहा है वो ये है that a circular coil of mean radius 7 centimeter is having 4000 turns is rotated at the rate of uh, 1800 revolution per minute in the Earth's magnetic field. B is this, then the average EMF induced in the coil in one rotation will be. सात सेंटीमीटर त्रिज्या एवं 400 फेरों वाली एक वृत्तीय कुंडली को वृत्तीय कुंडली को पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में इतने चक्कर प्रति मिनट की दर से घूर्णन करवाया जाता है। कुंडली में एक पूर्ण चक्र में प्रेरित विद्युत वाहक बल का औसत मान रहेगा। ठीक है, अगर आपके पास मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है, ठीक है, और इधर अपने पास ये कॉइल है और इसमें ये जो कॉइल है वो इस तरह से रोटेट हो रही है, तो जो ईएमएफ इंड्यूस होता है that is N B A omega क्या रहेगा, साइन ओमेगा टी, जिसकी अपन बात कर रहे हैं that is periodic EMI. इनमें सबकी वैल्यू बोली हुई है, बट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि what is the average EMF induce in one rotation, तो आपको बताना है E average, E average N B A omega सब कांस्टेंट और साइन की average value for a complete cycle that will be zero, तो ई एवरेज जो रहेगा that will be zero. Done, simple question. ठीक है, तो कुंडली में एक पूर्ण चक्र में प्रेरित विद्युत वाहक बल का औसत मान क्या रहेगा, एवरेज वैल्यू कितनी रहेगी उसकी, जीरो रहेगी, because this is sinusoidal और साइन वेव का अपने पास कंप्लीट साइकिल पर एवरेज वैल्यू कितनी रहती है, जीरो। तो हमारे पास 47 का आंसर नंबर हो जाएगा फोर। औसत मान पूछा गया अपने को, ठीक है, एवरेज वैल्यू। डन। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, that is 48। 48, A coil and a bulb are connected in series with a DC source. A soft iron core is then inserted in the coil when circuit again achieves the steady state. एक बढ़िया क्वेश्चन। एक कुंडली तथा एक प्रतिरोध डीसी स्रोत के साथ श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। डीसी सोर्स अब नरम लोहे का एक क्रोड कुंडली में प्रवेशित कराया जाता है। अब जब परिपथ पुनः स्थायी अवस्था प्राप्त करता है तो क्या होगा? ठीक है, तो अपने पास क्या है, एक इंडक्टर है, एक कॉइल, एक कुंडली एवं एक प्रतिरोध, बेसिकली ये बल्ब है। ठीक है, तो डीसी स्रोत के साथ श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, वो प्रतिरोध की प्रतिरोध जो है वो बल्ब है। ठीक है, ये रहा अपने पास बल्ब। ठीक है, और यहां पर जब परिपथ पुनः स्थायी अवस्था प्राप्त करता है तो अब अपने पास सिस्टम ये है, डीसी सोर्स है हमारे पास, और इस डीसी सोर्स के साथ में अपने को ये बोला हुआ है कि अभी सिचुएशन क्या है, एक कुंडली एंड ए बल्ब, ये बल्ब है, ठीक है, प्रतिरोध या बल्ब बोल सकते हैं उसको, बल्ब एक प्रतिरोध की भांति ही व्यवहार करता है। और are connected in series with source, soft iron core is then inserted in the coil, एक क्रोड कुंडली में प्रवेश करवाया जाता है। तो सिचुएशन अभी अगर आपका सर्किट स्टेडी स्टेट में है तो सर्किट स्टेडी स्टेट में होने का मतलब क्या रहेगा, इधर इंडक्टर क्या रहेगा, शॉर्ट सर्किट रहेगा स्टेडी स्टेट में, और बल्ब की इंटेंसिटी की बात करें तो बल्ब की इंटेंसिटी, इंडक्टर शॉर्ट सर्किटेड है तो इसमें कुछ इंटेंसिटी रहेगी। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत इसमें? ठीक है, यहाँ पर ये कुछ करंट I flow हो रही है, और आई जो फ्लो हो रही है that is due to this resistance only, और आई की वैल्यू जो रहेगी वो क्या रहेगी तुम्हारे पास, we upon are. कोई दिक्कत इसमें? अब अपन ने इसमें क्या किया कि अपन ने यहां पर एक, एक iron core, soft iron core अपन ने इसमें इंसर्ट किया, जिसकी वजह से एल की वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज होगी। ठीक है, क्योंकि हमारे पास यहां पर अपन सॉफ्ट आयरन कोर इंसर्ट कर रहे हैं, इसमें से फ्लक्स क्या होगा, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और इस कॉइल में से पास होने वाला फ्लक्स क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? ठीक है, तो इस कॉइल में से पास होने वाला फ्लक्स इंक्रीज होगा। फ्लक्स इंक्रीज होने पर ये कॉइल जो रहेगी इस करंट का क्या करेगी, अपोज करेगी, और इस सर्किट में अभी करंट क्या होगी, थोड़ी सी डिक्रीज होगी, जिसकी वजह से इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी क्या होगी, डिक्रीज होगी। बट ये सोर्स कंटिन्यूअसली कनेक्टेड है और ये इस सर्किट, इस सिस्टम को क्या कर रहा है, एनर्जी सप्लाई कर रहा है। तो ये इंडक्टर वापस से आफ्टर सम टाइम ये जो नया इंडक्टर बनना है जिसकी इंडक्टेंस क्या हो चुकी है, अब इंक्रीज होगी कुछ लेस से L1 हो चुकी है, तो इसकी इंडक्टेंस ज्यादा है, but ultimately due to DC source is connected after some time और the new steady state, when again the new steady state will come, this inductor will again become short circuited. कहने का मतलब अपने पास ये जो अपन ने कोर इंसर्टेड किया है, इंसर्ट किया है, जिसकी वजह से इसकी इंडक्टेंस इंक्रीज होगी। इंडक्टेंस इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, अभी अपन मोमेंटरली बात करें, जब अपन ने इसको इंसर्ट करना शुरू किया तो यहां पर क्या होगा, बेसिकली इस फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस की वजह से यहाँ पर फ्लक्स इंक्रीज होगा। फ्लक्स इंक्रीज होगा तो वो ये, ये इंडक्टर क्या करेगा, इस करंट का क्या करेगा, इस फ्लक्स के इंक्रीज होने का अपोज करेगा, तो ये इस करंट का क्या करेगा, अपोज करेगा, जिसकी वजह से सर्किट में करंट कम होगी। पर ये ट्रांजिएंट स्टेट है, ट्रांजिएंट स्टेट में सिचुएशन ऐसी रहेगी। जब ये पूरी तरह से इंसर्टेड है और सर्किट अब वापस जब स्टेडी स्टेट ऑब्टेन करेगा, तो अपन यहाँ अगर बात करें करंट की बात, तो करंट हमारे पास स्टेडी स्टेट में पहले वाला जो सर्किट है उसकी सिचुएशन ये है, ठीक है। इस जगह पर अपन ने क्या किया है, कोड को इंसर्ट करना शुरू किया है, जिसकी वजह से सर्किट में करंट थोड़ी सी डिक्रीज होगी और सर्किट वापस क्या होगा, स्टेडी स्टेट में आएगा। और जब वापस स्टेडी स्टेट में आएगा तो नया जो हायर वैल्यू वाला आपका इंडक्टर है, वो हायर वैल्यू वाला इंडक्टर फिर से क्या होना है, शॉर्ट सर्किट होना है, अल्टीमेटली शॉर्ट सर्किट होना है। और शॉर्ट सर्किट होगा तो वापस में करंट में, सर्किट में करंट कितनी फ्लो होगी, उतनी ही फ्लो होगी, और इसकी अल्टीमेट ब्राइटनेस जो रहेगी वो उतनी ही रहेगी। When circuit again achieve the steady state then the intensity of bulb will remain the same, क्योंकि ये तो हो गया शॉर्ट सर्किट, इसका रेजिस्टेंस आर है, तो इस सर्किट में वापस अल्टीमेटली जो स्टेडी स्टेट करंट फ्लो होनी है that will be V by R, ठीक है। और ये पूछा गया है कि जब ये सर्किट फिर से स्टेडी स्टेट अचीव करेगा तो बल्ब की intensity that will remain same. अगर आपको ट्रांजिएंट पूछा जाए, सडनली पूछा जाए कि जब इस कोर को इंसर्ट कर, करते टाइम क्या होगा, तो उस टाइम पर इंटेंसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी, but as the source is connected तो वो क्या होगा, सोर्स इसको वापस ड्राइव करेगा और ये सर्किट वापस से क्या होगा, ये वाला रेस्पॉन्स आपको, ये इंटेंसिटी डिक्रीज होगी, ऐसा का ऐसा रेस्पॉन्स आपको फिर से मिलेगा और अल्टीमेटली ये रेस्पॉन्स, ये इंक्रीज हो गया आपको अल्टीमेटली जो अगेन स्टेडी स्टेट जब अचीव होगी तब नया इंडक्टर फिर से शॉर्ट और उसमें करंट फिर से क्या रहेगी, वही रहेगी, क्योंकि ये तो हो गया शॉर्ट और ये रेजिस्टेंस तुम्हारा रहेगा। एक बढ़िया question, intensity of bulb will remain same after circuit again achieves the steady state. Then question number 49, in a choke coil the reactance XL and resistance R are such that XL is greater than R. ये तो अपन ने बात करी है अभी इसी पेपर में, चोक कॉइल क्या करता है वो सारा डिस्कस अपन ने किया है। XL is greater than R. 49 चलते हैं अपन इधर 40 सॉरी 50 पर। 6 हेनरी के हमारे पास कुछ इंडक्टेंस है और वो इस सर्किट में कनेक्टेड है। What will be the equivalent of this system, ठीक है। 6 हेनरी के प्रेरकत्व चित्रानुसार जोड़े गए हैं, परिपथ का तुल्य प्रेरकत्व होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अपन देखें, इस नोड को मैं बोल देता हूं ए, ये नोड हो गया मेरे पास बी, तो वापस ये नोड कौन हो जाएगा बी, और ये नोड जो हो जाएगा वो मेरे पास कौन हो जाएगा ए। तो पहला इंडक्टर ए बी के बीच में, दूसरा इंडक्टर बी ए बी के बीच में, तीसरा इंडक्टर भी क्या है ए बी के बीच में, और ये तीनों इंडक्टर क्या है पैरेलल है। तो 6 henry is parallel to 6 henry is parallel to 6 henry. तो इस टाइम पर अपने पास एल इक्विवेलेंट जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा एल अपॉन थ्री, क्योंकि इन सब की वैल्यूज क्या है सेम है। तो ये हो जाएगा मेरे पास सिक्स बाई थ्री, जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 2 हेनरी, सिक्स बाई थ्री टू हेनरी, पचासवें का आंसर रहेगा 2, that is 2 henry. Done. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 51 पर।
The primary windings of transformer have 500 turns, whereas secondary have 5000 turns. The primary is connected to an AC supply of 20 volt and 50 hertz. The secondary will have the output of. Hmm. देखो ट्रांसफार्मर में कभी भी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है, तो output frequency will be equals to input frequency and that will be equals to 50 hertz. ठीक है, तो आउटपुट तो आपका 50 हर्ट्ज का ही रहेगा, तो 50 हर्ट्ज 50 हर्ट्ज। ठीक है, and what is the rule transformer follow, that is V2 upon V1 that will be equals to क्या हो जाएगा N2 upon N1। तो आपके पास क्या होगा N2, N2 की वैल्यू कितनी है 5000, 5000, N1 की वैल्यू कितनी है 500, V2 की वैल्यू पता करनी है और V1 की वैल्यू कितनी है, V1 की value if primary is connected to supply of 20 volt, तो ये कितना है तुम्हारे पास 20, तो ये 500 5000 कितना 10 बार कैंसिल, और V2 will be equals to कितना हो जाएगा मेरे पास 200 वोल्ट, 200 वोल्ट 50 हर्ट्ज, 200 वोल्ट 50 hertz is option number 1। 51 का आंसर नंबर रहेगा मेरे पास 1, 200 वोल्ट एंड 50 हर्ट्ज। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 52 पर। 52, in an AC circuit V and I are given by, V दे रखा है तुम लोग को कितना 100 sin 100 t and I is 100 sin 100 t plus pi by 3 milli ampere. ठीक है, the power dissipated in the circuit will be. ठीक है, परिपथ में वोल्टेज तथा धारा ये दी गई है, परिपथ में शक्ति व्यय अपने को ज्ञात करना है। शक्ति व्यय P in the circuit that is V R M S I R M S क्या रहता है cos phi। ठीक है, या फिर मैं इसको लिख सकता हूं this is V M I M by two cos phi, phi की वैल्यू यहां पर फाई की वैल्यू कितनी दिख रही है तुमको pi by three, pi by three values रखते हैं। V M maximum value of voltage that is 100, maximum value of current ये तो 100 और ये मिली, तो ये हो जाएगा मेरे पास 100 इंटू टेन पावर कितना रहेगा माइनस थ्री अपॉन कितना हो जाएगा मेरे पास 2 into cos pi by three, cos साठ साइन तीस एक बटा दो। ठीक है, तो एक दो तीन तीन और ये बन जाएगा तुम्हारे पास दस बटा चार, दस बटा चार का मतलब two point five watt, two point five watt. 52 का आंसर रहेगा 3, 2.5 वॉट। डन, बढ़िया क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 53 पर। 53, an alternating voltage E is equals to this is applied to series combination of a resistance and an inductor of 40 400 millihenry. The power factor of the circuit will be. ठीक है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज ये है जिसको प्रतिरोध इतने तथा 400 मिली हेनरी के प्रेरकत्व के श्रेणी परिपथ पर आरोपित किया जाता है, शक्ति गुणांक। ठीक है, तो शक्ति गुणांक क्या होता है cos phi that is equals to R upon क्या रहेगा Z, R upon Z की वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट ऑफ तुम्हारा कौन रहेगा आर स्क्वायर प्लस क्या रहेगा एक्सएल का square, X L that is omega into क्या रहेगा L omega sine omega T. तो ये हो गया तुम्हारा 100 इंटू एल की वैल्यू 400 और ये हो गया मिली हेनरी। एक दो तीन मिली कैंसिल, एक्सएल की वैल्यू तुम्हारे पास कितनी बन जाएगी 40। आगे आर, आर क्या है तुम्हारा, R that is 30 ohm, 30 upon ये कितना हो जाएगा 30 का स्क्वायर प्लस ये कितना हो जाएगा 40 का स्क्वायर, 30 अपॉन 50 ये हो जाएगा थ्री बाई फाइव, या ये हो जाएगा मेरे पास कितना point six, point six, fifty three का आंसर नंबर हो जाएगा 4.6। सिंपल क्वेश्चन, चलते हैं अपन 54 पर। Voltage and current in AC circuit are given by this and this. तो इनमें से कौन आगे चल रहा है कौन पीछे चल रहा है। तो 100 पाई टी से वोल्टेज कितना जा रहा है पाई बाई सिक्स पीछे, और 100 पाई टी से करंट कितनी जा रही है पाई बाई सिक्स आगे। तो इफेक्टिवली करंट जो रहेगी, करंट लीड वोल्टेज बाई कितना, इधर पाई बाई सिक्स आगे, वोल्टेज कितना पाई बाई सिक्स पीछे, बाई पाई बाई सिक्स इंटू कितना, पाई बाई सिक्स इंटू कितना हो जाएगा 2। करंट पाई बाई सिक्स आगे है, वोल्टेज पाई बाई सिक्स पीछे है, तो this will be pi by three का मतलब 60 डिग्री। तो current leads the voltage by 60 degree, current leads the voltage by 60 degree, option number 3, 60 degree और voltage lead, no, current lead the voltage by 60 degree. दिख रहा है, ये तो एकदम सिंपल सा मामला है, कौन पीछे चल रहा है कौन आगे चल रहा है। डन। 54, चलते हैं 55 पर। 55, the resistance of an RL circuit is 10 ohm, okay, and EMF E0 is applied across the circuit at omega itna. If the current in the circuit is I0 upon 2, where I0 is E0 upon R, what will the value of L? ठीक है, ओके। अभी आपको सर्किट में करंट कितनी बोल रखी है, that current is I0 upon कितना दे रखा है रूट टू। आई होता कितना है, I that is equals to E naught upon क्या रहेगा Z, E naught upon क्या रहेगा Z। E naught upon Z का मतलब ये हो जाएगा आर स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा एक्सएल का square, that is equals to I naught को क्या बोल रखा है इसने, I naught is E naught upon R, तो I naught is this is E naught upon R, तो ये हो जाएगा रूट टू और ये हो गया आर। ई नॉट से ई नॉट कैंसिल, और हमारे पास सिचुएशन बनी है कि under root of R square plus XL का square that is equal to root two क्या हो गया तुम्हारा आर, स्क्वायर करेंगे R square plus XL square that is equal to two R square, XL का square that is equal to इसको इधर लेके आएँगे तो ये क्या हो जाएगा two R square minus R square, R square यानी कि XL will be equal to क्या हो जाएगा आर। पता क्या करना है, what is the value of inductor, तो एक्सएल क्या होता है हमारे पास omega L that is R की वैल्यू R L circuit is 10 ohm, ये हो गया 10, एल की वैल्यू 10, ओमेगा की वैल्यू 20, ये हो गया तुम्हारा 20, 1 by 2 that is 0.5, 0.5, 0.5। 55 का आंसर नंबर हो जाएगा हमारा कितना, 4, 55 आंसर नंबर 4, 0.5 हेनरी। एक बढ़िया क्वेश्चन, थोड़ा सा ध्यान रखने की बात है कि इस तरह से इक्वेशंस दी जाएगी। Done. Next 56, the power factor of LCR circuit at resonance. LCR circuit at resonance power factor क्या होता है, cos phi that is equals to R upon Z, और रेजोनेंस पर हमारे पास Z की वैल्यू जो होती है वो किसके बराबर होती है, R के बराबर होती है। R upon Z की वैल्यू R, R से R cancel, that is equals to 1, power factor will be 1। Resonance पर इंडक्टर कैपेसिटर कैंसिल कर देंगे, बचेगा कौन, रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस में पावर फैक्टर कितना लगेगा, 1। 56 आंसर नंबर 2। डन। 57, 57 ये बोल रहा है the frequency of output signal becomes इतना times by doubling the value of capacitance of LC oscillator circuit. LC दोलित्र परिपथ में संधारित्र का मान दो गुना करने पर निर्गत संकेत की आवृत्ति हो जाती है। Frequency of output voltage 1 upon two pi तुम्हारा कौन हो जाएगा, अंडर रूट एल सी। ठीक है, अगर मैं कैपेसिटर को क्या कर रहा हूं, बाय डबलिंग, इसको दो गुना कर रहा हूं तो अंडर रूट में दो, तो एफ डैश जो हो जाएगा वो तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, एफ अपॉन कितना हो जाएगा, रूट टू, क्योंकि मैं इसको टू लिखूंगा तो ये रूट टू तो बच जाएगा और one upon two pi root L C वापस बच जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, एफ। तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, one by root two times. What will becomes, this is one by root two times. 57 that is 1। चलते हैं 58 पर। 58, the RMS value of potential difference V shown in figure is, ये जो V दिखाया हुआ है इसका आरएमएस वैल्यू अपने को निकालना है। अभी थोड़ी देर पहले अपन ने निकाला था आरएमएस वैल्यू, ये एक कांस्टेंट वैल्यू है तो इसकी आरएमएस वैल्यू जो रहेगी वो कितनी रहेगी तुम्हारे पास, we not. Constant value जब होती है तो उसके लिए आरएमएस और एवरेज सारी वैल्यूज क्या होती हैं, सेम ही होती है। ये जो वैल्यू है इसकी वैल्यू कितनी रहेगी, जीरो। यहां से साइकिल हो गई रिपीट होना। तो अगर अपन वी आर एम एस की बात करेंगे तो दैट is under root, दो फंक्शन का कॉम्बिनेशन है, पहला फंक्शन का आरएमएस वैल्यू कितना है, we not, कितने टाइम के लिए चल रहा है ये, टी बाई टू, ठीक है, we not का square T by two plus दूसरा फंक्शन का आरएमएस वैल्यू कितना है, जीरो, ये कितने टाइम के लिए चल रहा है, टी बाई टू, ठीक है, अपॉन पूरा फंक्शन कितने टाइम के लिए चल रहा है, टी। तो यहाँ पर ये तो हो गया जीरो, इधर बचेगा तुम्हारे पास कितना, V naught T by two upon T, T से टी कैंसिल, ये we not का स्क्वायर, अगर इसका अंडर रूट करेंगे तो ये टी से टी तो हो गया cancel, V naught square upon two, तो ये बनेगा तुम्हारे पास V naught upon root two. Then the RMS value of this uh, function will be V naught by root two. 58 का आंसर आएगा अपना 4। एक बढ़िया क्वेश्चन। एक्सप्रेशन, अगर आपको वी आर एम एस अगर कैलकुलेट करना है तो वी आर एम एस का एक्सप्रेशन होता है जब दो फंक्शन का कॉम्बिनेशन होता है, वी आर एम एस 1 का स्क्वायर इंटू टी वन जितने टाइम के लिए चल रहा है, plus V R M S two का square into time T two upon total time T one plus T two, that is V R M S का एक्सप्रेशन। डन। चलते हैं अपन 59 पर। 59, A transmitter transmits a wavelength of 300 uh, meter. ठीक है, a condenser of capacitance इतना uh, is being used. The value of inductance for the resonant circuit is approximately. ठीक है, एक प्रेषित्र में 300 मीटर की तरंगदैर्ध्य प्रेषित करनी है जिसमें धारिता जो यूज की गई है वो ये है, तो अपने को प्रेरकत्व कितना यूज करना पड़ेगा। तो पहले तो देख लेते हैं, ये अपने पास वेवलेंथ है तो फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, frequency that is C upon क्या हो जाएगा लैम्डा। फ्रीक्वेंसी सी की value 3 into ten raise to power कितनी हो गई 8 अपॉन ये कितना हो गया तुम्हारा 300। 3 से 3 कैंसिल, ये इधर से ये cancel, this is ten raise to power कितना हो गया 6। तो फ्रीक्वेंसी हो गई तुम्हारे पास कितनी टेन रेस टू पावर 6। अब अपन आगे जानते हैं फ्रीक्वेंसी that is 1 upon क्या हो गया 2 पाई अंडर रूट कौन रहेगा एल सी। सारी वैल्यूज पुट करते हैं। This is ten raise to power 6 is equals to 1 upon 2 तो 2 पाई तो पाई, एल की वैल्यू अपने को क्या करनी है पता करनी है, और सी की वैल्यू कितनी है 2.4 इंटू क्या है ten raise to power minus six. एक काम करते हैं स्क्वायर कर लेते हैं सबका, तो ये हो जाएगा मेरे पास ten raise to power 12 that is 1 upon 4, 2 का स्क्वायर 4, पाई का स्क्वायर, पाई स्क्वायर और पाई स्क्वायर की वैल्यू होती है 10, इधर बच गया एल और ये बच जाएगा तुम्हारे पास 2.4 इंटू टू टेन रेज पावर कितनी हो जाएगी माइनस का 6। डन। अब देखो क्या है सिचुएशन, अपने पास ऑप्शन कोई भी पास पास नहीं दिख रहा है, तो ये जो 10 4 इंटू टू पॉइंट फोर, मैं इसको 2.5 कंसिडर करता हूं, तो 2.5 तो ये भी कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा, तो 10 इंटू 10 ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा टेन रेस टू पावर 14। ये मेरे पास जो चल रहा है that is ten raise to power 12, चार इंटू दो पॉइंट पांच कंसिडर करते हुए मैं यहाँ पर इसको 10 मान रहा हूं और 10 इंटू 10 उधर जाएगा तो टेन रेस टू पावर 14, ये 10 की घात माइनस छह उधर जाएगा तो into ten raise to power minus six, that is equals to one upon L. ये बन जाएगा आपके पास 1 upon L that is ten raise to power कितना हो गया 8, that is 1 upon L, तो एल की वैल्यू जो बन जाएगी that is ten raise to power minus eight henry. Done. Approximately पूछा है आपने को, तो ten raise to power minus eight henry रहेगा रिजल्ट। ठीक है, तो एक सिंपल क्वेश्चन अप्रोक्सीमेशन में आपको सॉल्व करना है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें, पाई स्क्वायर की वैल्यू हमेशा 10 रहेगी, और जब आपको न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं दे रखी है, मतलब कि आगे नंबर्स नहीं दिए हुए हैं, केवल अप्रोक्सीमेशन में पता करना है, तो अपन अप्रोक्सीमेशन में चलेंगे। डन। 59 के बाद चलते हैं अपन 60 पर। 60, In a series LCR circuit which one of the following can not be the expression for quality factor. ठीक है, एलसीआर सर्किट में कौन सा व्यंजक क्यू गुणांक नहीं रहेगा? तो क्वालिटी फैक्टर क्या होता है, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी अपॉन क्या होता है, बैंडविड्थ। ठीक है, एक क्वालिटी फैक्टर का एक्सप्रेशन अपन पहले से जानते हैं और वो क्या होता है, one upon R root L upon क्या रहेगा, सी। तो ये तो बन ही रहा है, दिस इज करेक्ट। बैंडविड्थ, ये मेरे पास रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है और बैंडविड्थ जो होती है वो रहती है वन अपॉन टू पाई, ये रहेगा मेरे पास कितना, आर अपॉन कौन रहेगा, एल। तो इन सबको ऊपर भेज देता हूं, तो two pi F R into L upon क्या रहेगा, R. Two pi F R ये हो गया ओमेगा एल अपॉन क्या रहेगा, आर, तो ओमेगा एल अपॉन आर ये भी बनेगा। और रेजोनेंट पर पूछा गया है इन सीरीज रेजोनेंट सर्किट, तो रेजोनेंट सर्किट में तो ओमेगा एल किसके बराबर होता है, वन अपॉन ओमेगा सी के बराबर होता है, तो one upon omega C R ये भी रहेगा। तो 60 का 1 2 3 तीनों ऑप्शन पॉसिबल हैं, which is not possible, which is which कौन सा व्यंजक नहीं है, तो नहीं है तो कौन नहीं है, that is fourth option, that is R upon L C. This is not the option for और the expression for quality factor. Then तो एक बढ़िया पेपर अपन ने कंप्लीट किया, क्वेश्चन नंबर 60 ऑप्शन नंबर 4। मैं उम्मीद करता हूं आपका पेपर अच्छा हुआ होगा। आपके अगले पेपर्स के लिए ऑल द Best, एग्जाम्स के लिए all the best. This is for today, thank you very much.